Harish Rawat के नाम के साथ जो सबसे ज़्यादा सुर्खी बनती है वो ये बनती है कि किस सीट से चुनाव लड़ेंगे पूर्व मुख्यमंत्री। मुख्यमंत्री Pushkar Singh Dhami ने कहा, आप अपने लिए एक सीट तो तलाश नहीं पा रहे हैं, आप लालकुआं में जाकर लड़ रहे हैं। कहा जा रहा है कि कांग्रेस के लोग ही आपको निपटाने में लगे हैं।
बड़े घाव हैं हमारे सीने में जो है।
लोग कह रहे हैं कि ये बोल के Harish Rawat अपने आप को as a CM face project कर रहे हैं लगातार। तो आपके विरोधी कहते हैं कि Harish Rawat एक चीज में बहुत सफल रहे और वो एक चीज है कांग्रेस के भीतर अपने विरोधियों को धैर्य के साथ एक एक करके किनारे लगा देना। लोग सवाल पूछ रहे हैं कि अगर कांग्रेस की सत्ता आती है तो क्या Harish Rawat मुख्यमंत्री होंगे?
देखिए, हमारी बड़ी प्यारी प्यारी रवायत है, परंपरा है।
इसी परंपरा के चलते 2002 और 2012 में सीएम की कुर्सी आपसे चली गई थी। विरोधी कह रहे हैं कि Harish Rawat की परफॉर्मेंस इतनी खराब थी कि कांग्रेस 2017 के विधानसभा चुनाव में उनके नेतृत्व में लड़ी और अपने वर्स्ट फिगर पर पहुंची 11 के।
मुझे फख्र है इस बात का, मैं इतने चुनाव लड़ा जिंदगी में, कभी नहीं हारा।
लेकिन आप अल्मोड़ा से लगातार चुनाव हारते रहे। कई लोगों ने कहा कि अल्मोड़ा में एक ठाकुर वर्सेस ब्राह्मण लॉबी भी बड़ी चलती है, इसलिए भी आपका पत्ता कटवा दिया गया। पुराने जानकारों ने कहा उन्नीस सौ नवासी में आप चुनाव हार रहे थे Uttarakhand क्रांति दल के एरी साहब से, इसलिए आप पिथौरागढ़ से आए, अल्मोड़ा में अपने कुर्ते फाड़ लिए, कहा कि देखो पिथौरागढ़ वालों ने हमारा क्या हश्र किया। कि नरसिम्हा राव का राज रहा उन्नीस सौ इक्यानवे से छियानवे तक, उस दौरान Harish Rawat सफल नहीं हो पाए, इतने वरिष्ठ नेता, लेकिन राव के दरबार में नहीं चली।
मैंने जब मुजफ्फरनगर कांड हुआ, इतनी गालियां दी,
आपने गालियां दी नरसिम्हा राव को। क्या ये सत्य है कि Harish Rawat ने जब देखा कि उन्नीस सौ निन्यानवे में वो करीबी मुकाबले में फिर से चुनाव हार रहे हैं, मेज से बैलेट पेपर लेकर भागे? आपने कुछ बैलेट पेपर चबाने की कोशिश की? राजनीतिक पर्यवेक्षक कह रहे हैं हरीश जी कि आपका चुनाव फंसा है और आपके पुराने साथी विजय बहुगुणा कह रहे हैं कि लाल कुआं आपके लिए मौत का कुआं साबित होगा सियासी रूप से।
मैं अंतिम दौर में अपने जीवन के रामनगर की सेवा करना चाहता हूँ।
अंतिम दौर में क्या आपका ये आखिरी चुनाव है? जनता कह रही है हरदा को मालूम सब कुछ है, बता नहीं रहे हैं।
नहीं, मैंने कहा
Jamghat lallantop का वो मंच जहां सत्ता के दावेदारों से सवाल पूछे जाते हैं। Jamghat का Uttarakhand सेशन चल रहा है और इस अंक के मेहमान हैं Uttarakhand के पूर्व मुख्यमंत्री और कांग्रेस की इलेक्शन कमेटी के मुखिया Harish Rawat जी। बहुत बहुत स्वागत है आपका Jamghat में।
बहुत धन्यवाद। मेरे लिए it is a matter of privilege कि मैं इतने बड़े प्लेटफॉर्म पर बातचीत कर रहा हूँ।
हम भी इसी नियत से आए हैं कि आपके दशकों तक पसरे संसदीय और विधायी अनुभव के बारे में जान सकें और कांग्रेस की रणनीति के बारे में जान सकें। हरीश जी, देहरादून में इश्तिहार लगे हुए हैं कांग्रेस के, चार धाम चार काम। क्या है ये चार काम और इनके चुनाव के पीछे की वजह क्या है?
Harish Rawat ये कहता है चार धाम हजार हजार काम, ये हमारा लक्ष्य है। तो उसमें पतीली के चावल देखने के लिए कैसी स्थिति में है, ये चार काम हमने लोगों के सामने पेश किए हैं। इसमें पहला है कि पाँच साल में चार लाख रोजगार जो लगभग स्थायी नेचर के होंगे, क्योंकि बेरोजगारी Uttarakhand में एक बड़ा सवाल है। तो सरकारी पद रिक्त हैं अट्ठाईस हज़ार से ज़्यादा, उनको भरेंगे। हर साल दस प्रतिशत नए पद से।
सत्तावन हजार खाली हैं, अट्ठाईस नहीं सत्तावन।
ये अभी जो आंकड़ा है सरकारी तौर पर, हम उस पर बहस में इनसे नहीं पड़ते, हम अट्ठाईस मान लेते हैं।
जी जी
तो नौ लाख नौ हज़ार तो इन्होंने पद मृत घोषित कर दिए, तो यदि उनको लगा ले इन्हीं के आंकड़े से सैंतीस हज़ार हो जाते हैं।
हम्म
तो हमने ये कहा है कि हम उन पदों को सत्ता में आते ही भरेंगे और दस प्रतिशत हर साल नए पद सृजित करेंगे, और उसके लिए हम रोजगार मूलक राज्य हैं ये दर्शाने के लिए सेक्रेटरी जिस समय अपना प्रस्ताव लेकर के आएगा, कोई वित्तीय प्रस्ताव लेकर के आएगा, तो ये सर्टिफाई करेगा कि इस प्रस्ताव में जो हम पचास करोड़ खर्च कर रहे हैं, सौ करोड़ खर्च कर रहे हैं, इससे कितने रोजगार पैदा होंगे। ऐस मतलब वो इंडिकेटर है इस बात का कि रोजगार को कांग्रेस कितनी बड़ी प्राथमिकता देने जा रही है। दूसरा जो वादा हमने कहा है लोगों से, वो कहा है कि गांव-गांव, द्वार-द्वार स्वास्थ्य सेवाएं,
जी।
स्वास्थ्य और शिक्षा का ढांचा भाजपा ने बिल्कुल ध्वस्त कर दिया। ये दोनों हमारी रीढ़ की हड्डी है और किसी भी राज्य की है, तो ये तो नेशनल प्रायोरिटीज़ हैं, और इन्होंने इसको दोनों को चकनाचूर कर दिया।
जी।
स्वास्थ्य की हालत ये रही कि कोरोना काल में प्रतिशत वाइज देखा जाए तो देश में Uttarakhand में दूसरे नंबर पर सबसे ज़्यादा लोग मरे। बड़े घाव हैं हमारे सीने में जो है। तो इसलिए हमने कहा है कि गांव-गांव, द्वार-द्वार, मतलब स्वास्थ्य सेवाएं पहुंचेंगी गांव-गांव, द्वार-द्वार। कैसे? हम इसमें टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करेंगे। दूर दराज के गांव हैं हमारा, जब पाकिस्तान ड्रोन के जरिए यहाँ ए के फोर्टी सेवन भेज सकता है तो हम दवाइयाँ नहीं भेज सकते। हम हम इंटरनेट कनेक्टिविटी को बढ़ाएंगे ताकि लोगों को टेलीमेडिसिन एडवाइस के साथ उनकी एक्सेस बन सके। हम इस तरीके को और mobile van, mobile surgery vans, mobile testing vans, ये सब का हम जाल बनाएंगे। बल्कि हमने ये कहा है कि हम एक और 108 जैसी जो है सर्विस क्रिएट करेंगे। हमने पहले खुशियों की सवारी की थी, उसको इन्होंने ठप कर दिया, तो हम खुशियों की सवारी के तर्ज पर एक पैरेलल इस तरीके की मेडिकल असिस्टेंस सर्विस स्टार्ट करेंगे।
जी।
तीसरा वादा हमारा है लोगों से, हमने कहा कि हम 5 लाख लोगों को आइडेंटिफाई करेंगे। ये संख्या बढ़ भी सकती है। पिछले कोरोना काल को ले लें और बैड इकोनॉमिक्स की वजह से, जिसमें नोटबंदी से लेकर के हमारे जीएसटी तक सम्मिलित है, छोटे उद्योग, सूक्ष्म उद्योग जो अपने परिवार आधारित उद्योग थे वो सब मर गए। जो लोग अच्छे खाते पीते हो गए थे वो गरीबी की रेखा के नीचे आ गए, उनको फिर सहारे की ज़रूरत है। तो हम 5 लाख परिवारों को आइडेंटिफाई करवाएंगे, सरकार की मशीनरी लगेगी, उसके नॉर्म्स बनाएंगे और हर साल देंगे उनको चालीस हज़ार रुपया, चालीस हज़ार हर साल। चौथा वादा हमारा है कि बनाओ बनाओ कांग्रेस की सरकार, लाओ लाओ कांग्रेस की सरकार, गैस का सिलेंडर नहीं होने देंगे 500 रुपये के पार।
सब्सिडी बढ़ाएंगे सिलेंडर पे।
हाँ, हम सब्सिडी दे करके गृहिणी के नाम पर सब्सिडी पहुंचाएंगे, जो महिला है घर की बड़ी उसके नाम पर सब्सिडी पहुंचाएंगे।
हरीश जी, सवाल ये पूछा जा रहा है, कांग्रेस ने वादों का पिटारा खोल दिया, बजट कहाँ से आएगा?
मैं केवल अपना पास्ट रिकॉर्ड बताना चाहता हूँ। ये सवाल मुझसे उस समय भी किया गया था जिस समय जो हिमालयी सुनामी आई थी और पूरा Uttarakhand ध्वस्त हो गया था, 80% हिस्सा बिल्कुल ध्वस्त हो गया था, इकोनॉमी बहुत नीचे आ गई थी, ग्रोथ रेट निगेटिव हो गई थी, राजस्व वृद्धि दर निगेटिव हो गई थी, पर कैपिटा इनकम में इतना बड़ा स्लम्प आ गया था कि हम जो है चौहत्तर हज़ार से नीचे पहुंच गए थे।
आपकी सरकार थी।
तो इस स्थिति को हमने डेढ़ साल में रिट्रीव किया, संसाधन जुटाए और वापस लाए, इकोनॉमी को अपने पांव पर खड़ा किया। राजस्व वृद्धि दर की स्थिति हमने ये पहुंचाई कि तीन साल के अंदर हम देश के अंदर कर्नाटक के बाद दूसरे बड़ी राजस्व वृद्धि दर वाले राज्य हो गए, साढ़े उन्नीस परसेंट, साढ़े उन्नीस।
आपके आलोचकों का कहना है,
पर कैपिटा इनकम हमने चौहत्तर हज़ार से बढ़ा करके एक लाख पचहत्तर हज़ार पहुंचाई तीन सालों के अंदर। तो ये स्मॉल इंडिकेटर्स है। और हमने जो ग्रोथ रेट थी, विकास दर थी, उसको हम साढ़े ग्यारह परसेंट से ऊपर लेकर के गए।
आप ये आंकड़े बता रहे हैं हरीश जी, आपके विरोधी कह रहे हैं कि Harish Rawat की परफॉर्मेंस इतनी ख़राब थी कि Congress 2017 के विधानसभा चुनाव में उनके नेतृत्व में लड़ी और अपने वर्स्ट फिगर पर पहुंची 11 के।
देखिए, वो भी ठीक कहते हैं, आंकड़े हैं।
हाँ, आपने आंकड़े बताए तो एक ये भी आंकड़ा है जी।
इस, मैं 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 मैं, मैं ये भी एक आंकड़ा है राजनीति के अंदर। और मैं उन दोस्तों से एक बात कहना चाहता हूँ।
आपके Congress के दोस्त भी ये कहते थे
नहीं, मैं वही जो भी दोस्त इस सवाल को उठा रहे हैं, मैं इवन मीडिया के दोस्तों से भी कहना चाहता हूँ कि किसी की परफॉर्मेंस, उसका आउटकम क्या रहा है, उसके साथ नहीं जोड़ी जाती।
जी।
इतिहास के अंदर ऐसे बहुत सारे उदाहरण हैं जिसमें जो मोस्ट सक्सेसफुल रिजीम रही है वो जो है ज़्यादा एक्सपेक्टेशंस के बोझ के नीचे क्रम्बल कर गई हैं। मैं उसमें अपने को नहीं लाता, मैं अपने को मोस्ट सक्सेसफुल रिजीम नहीं लाता, मैं तो केवल अपने को बड़ी मॉडेस्ट गवर्नमेंट के रूप में कहता हूँ। मैं आपको जो इलेक्शन के रिजल्ट हैं उसको उसकी तरफ ले जाना चाहता हूँ। आप एनालाइज करिए, हमको लगभग वही वोट मिला, उतना परसेंट वोट मिला जिस परसेंट वोट पर हम 2012 में सत्ता में आए, लगभग उतना ही वोट मिला, पॉइंट जीरो वन परसेंट कम मिला, बाकी उतना ही मिला। और ये तब मिला जब हमारे बड़े बड़े नेता को जो है दल बदल करवा दिया गया और उनको डाका डाल करके भाजपा अपने पाले में ले गई, सरकार गिराने की कोशिश हुई, पूरा इंस्टेबिलिटी पूरे राज्य के अंदर बना, सब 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 किया गया।
वहाँ उस पर विस्तार से बात करेंगे जी।
तब हमने वो वोट परसेंट मैनेज किया। अब कैसे भाजपा का जीत का आंकड़ा जुटा? उत्तर प्रदेश को टेस्टिंग लैब बना करके जब मोदी जी ने ये कहा कि कब्रिस्तान, शमशान, जब लोगों को कहा दिवाली में Harish Rawat आपकी बिजली काटता है और ईद में जो है बिजली दो, जो जितनी जलाओ उसका इंतज़ाम करता है, जब इस तरीके के सवाल उठाए गए और उत्तर प्रदेश से जब हिंदुत्व की आंधी आई, ये तो हंड्रेड परसेंट करीब करीब ये समझिए नब्बे परसेंट बानवे परसेंट यहाँ हिंदू आबादी है Uttarakhand के अंदर, और उसमें भी उसमें भी अस्सी परसेंट सवर्ण हिंदू है।
हायर कास्टों में जो देश के अंदर हायर कास्ट गिने,
नहीं हरीश जी, फिर इस लॉजिक से, इस आंकड़े से तो फिर पोलराइजेशन कैसे हुआ जब आठ ही परसेंट है?
नहीं, मैं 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 वही कह रहा हूँ कि इसलिए जब एक हिंदुत्व की बयार हिंदू बनाम मुसलमान खड़ा किया गया तो Harish Rawat के लिए वो झूठ मूठ गढ़ा गया। कहा गया कि जुम्मे की नमाज की छुट्टी कर दी Harish Rawat ने और सारा भाजपा का प्रचार तंत्र इस प्रचार में लग गया। किसी ने किसी ने हाँ किसी ने वेरीफाई नहीं किया, किसी ने मांगी नहीं की, किसी ने मांगी नहीं की।
शुक्रवार की छुट्टी, जुम्मे की छुट्टी, क्या थी सत्यता?
मैं आज भी कह रहा हूँ भाजपा वालों से, मैं राजनीति छोड़ दूंगा बिना शासनादेश के, बिना किसी ऑफिशियल मेमोरेंडम के, तो इस तरीके की छुट्टी नहीं हो सकती।
बिल्कुल
ये तो ये इसके लिए तो कोई प्रमाण होगा। मैं कह रहा हूँ दिखाओ, मैं राजनीति छोड़ दूंगा। लेकिन भाजपा का प्रचार तंत्र उस काम में लग गया। अब तो भी हमारे वहाँ सम्मान का विषय माना जाता है। मैं भी किसी एक ऐसी जमात में, मज़ार में सर झुकाने गया तो वहाँ नंगे सर था, किसी ने मुझको टोपी पहनाई तो मैंने आदर सूचक समझ करके उसको पहन लिया। और मैंने ही नहीं पहना, अटल जी ने भी पहना, आडवाणी जी ने पहना, राजनाथ सिंह जी ने पहना है, भाजपा के कई नेताओं ने पहना है, स्वयं मोदी जी ने भी कुछ धारण किया है। ये गलत नहीं है, ये सम्मान सूचक चीज़ें हैं। मगर भाजपा ने उस टोपी को दिखाना और जुम्मे की नमाज की बात करना
प्रचार कर दिया ऐसा।
दुष्प्रचार, तो ये दुष्प्रचार था जिसके गर्भ से भाजपा पैदा हुई Uttarakhand के अंदर। और आज वही दुष्प्रचार उनका उनके लिए गले की हड्डी बन गया। आज Congress अपनी चुनौती के रूप में आगे बढ़ रही है और सत्ता हमारे पास आ रही है। उसका सबसे बड़ा कारण ये है कि लोग इसको एक ऐसी सरकार मान रहे हैं जो फॉल्स प्रोपेगेंडा के गर्भ से पैदा हुई और ऐसी सरकार को हमने गिरा दिया जिस सरकार ने लोक कल्याण के कदम उठाए, Uttarakhand के सम्मान को बढ़ाया। मैं नहीं कहता कभी कि केदारनाथ के बाद जो पुनर्निर्माण और पुनर्वास हुआ वो Harish Rawat ने किया, वो Uttarakhand के लोगों ने किया और भगवान केदारनाथ की कृपा ने किया। लेकिन सत्यता यह है मेरे रिजीम, मेरे शासनकाल में।
आप कह रहे हैं जी, आप कह रहे हैं कि सत्ता आ रही है, लोग सवाल पूछ रहे हैं कि अगर Congress की सत्ता आती है तो क्या Harish Rawat मुख्यमंत्री होंगे?
देखिए, हमारी बड़ी प्यारी प्यारी रवायत है, परंपरा है। जो विधायक चुन के आते हैं वो हमेशा हाईकमान से कहते हैं कि आपके नाम से जीते हैं और आप
ये प्यारी परंपरा कैसे है? आदर्श संसदीय परंपरा तो ये हो कि विधायक अपना नेता खुद चुने,
वो देखिए, नेता खुद चुनते हैं, प्रस्ताव करते हैं।
आला कमान के सामने दंडवत होकर।
ऐसा ऐसा थोड़ी कोई डिक्टेशन नहीं है। Congress ने ये परंपरा अपना ली, सबको प्यारी लगती है, तो हम Uttarakhand में भी उसी परंपरा के साथ जुड़ना चाहेंगे।
इसी परंपरा के चलते 2002 और 2012 में सीएम की कुर्सी आपसे चली गई थी।
और बाकी बाकी बा जी वो कोई बात नहीं, कोई बात नहीं।
वो जहाँ जब चली गई तो आई भी मेरे पास।
तो आप ये कह रहे हैं कि Harish Rawat आला कमान के भरोसे हैं।
आज मैं, मैंने कहा आ, आ, आई बिल्कुल आला कमान के भरोसे है। और दूसरी बात जो है, जो मैं कहना चाहता हूँ, पार्टी ने कहा है, एक कम बड़ा भरोसा नहीं है कि एक व्यक्ति से कहा है इस उम्र में, और वो भी जो 19 दिन आईसीयू में कोरोना में रह करके तिहत्तर, वो जो आईसीयू में 19 दिन रह करके आया हो, मैं समझता हूँ इस एज का कोई आदमी 19 दिन आईसीयू में रहने के बाद सर्वाइव नहीं किया है।
बहत्तर साल है आपकी उम्र? तिहत्तर साल। जी जी। नहीं नहीं, आपकी जीजी विषा तो चर्चा का विषय है।
तो कुछ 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 ईश्वर की कुछ ईश्वर की कृपा हो गई।
जी जी।
हवाई दुर्घटना में सी वन सी टू टूट गया था जब चीफ मिनिस्टर था, ये जब मैं चीफ मिनिस्टर था, और ग्यारह महीने ऐसे सजा काटी, लेकिन राज्य का काम नहीं रुकने दिया।
ये कब हुआ था?
लोगों ने उस Harish Rawat को भी देखा है, तो पार्टी हाईकमान ने उस Harish Rawat पर विश्वास किया। मेरे लिए इतनी बड़ी बात है कि मुझसे कहा है कि Harish Rawat के नेतृत्व में चुनाव लड़ेंगे। तो मैं लोगों से ये कहना चाहता हूँ, लोगों से, यदि मैंने निष्ठा के साथ आपकी सेवा की है, ज़िंदगी और मौत के बीच में भी मैंने आपके विकास को, आपके सवालों को नहीं गिरने दिया है, तो एक बार जो है मेरे नेतृत्व में कांग्रेस को फिर जिता दो, बाकी देखेंगे।
आपका नेतृत्व है?
और मैं मैं तो सीधी सीधी बात कहता हूँ,
आपका नेतृत्व है या गणेश गोदियाल प्रदेश अध्यक्ष का या प्रीतम सिंह नेता प्रतिपक्ष का?
ये सब हैं, सब हैं, सब है, लेकिन पार्टी ने कहा कि चुनाव Harish Rawat के नेतृत्व में लड़ा जाएगा।
लोग कह रहे हैं कि ये बोल के Harish Rawat अपने आप को as a CM face project कर रहे हैं लगातार।
ये मैंने नहीं कहा, ये तो पार्टी ने कहा है।
जी।
और
तो उन्होंने आपको सीएम फेस क्यों नहीं डिक्लेयर किया?
और ये बात अब वो ठीक है, ठीक है, पार्टी की अपनी कुछ अपनी कुछ कारण होंगे। और मुझे अच्छा लग रहा है जब मेरे साथ भावी, जब भावी जब मेरे साथ भावी पीढ़ी के चेहरे दिखाई दे रहे, आपसे बात करता हुआ कितना अच्छा लग रहा है।
क्या कारण है? आपको क्या लगता है? आपने तो इतने दशक गुजारे हैं पार्टी में।
हमको लगता है काश कभी हम भी ऐसे ही थे। नहीं तो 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 जब जब गणेश गोदियाल और प्रीतम सिंह मेरे अगल बगल होते हैं तो मुझे लगता है कि हे जवानी, तेरी बड़ी कृपा है कि अब भी मैं इन जवानों के साथ खड़ा हूँ।
अरे आप ऐसे ही थे। देखिए आप तो
तो ये, ये अच्छा लग
आपकी जवानी पे चलते हैं। भिकियासैंण के ब्लॉक प्रमुख बन गए थे आप। कितनी उम्र थी? पच्चीस साल के थे?
हाँ, वो जो है इलेक्टोरल में शायद कीड़े ने कुछ काट दिया था, तो किसी ने मजाक मजाक में, मुझे उस समय तक मालूम नहीं था कि कितनी उम्र होनी चाहिए, तो पर्चा काट दिया।
हाँ। हाँ। हाँ।
गया था वो प्रधान का मेंबरी का पर्चा काटने के लिए, क्योंकि हमारे प्रधान जी ने कह दिया था जब तक तुम नहीं बनोगे तब तक मैं प्रधान नहीं बनूंगा। आज किसी प्रधान के लिए मारामारी उस समय नहीं होती थी।
जी जी।
तो गए तो चचा का पर्चा लेते लेते भतीजे का पर्चा भी कट गया।
हाँ। हाँ।
लोगों ने शुरू शुरू में मजाक में लिया और मैं निकल पड़ा थैला लेकर के, हर प्रधान के पास गया, प्रधानों के समझ में पता नहीं क्या आया, उन्हें मुझे जिता दिया। और हरा ऐसे व्यक्ति को दिया जो स्वतंत्रता संग्राम सेनानी थे, बड़े आदरणीय थे, कांग्रेस के बहुत बड़े नेता थे, जयदेव वाला जी।
क्या नाम था? जी।
और मुझे बहुत अफसोस है कि वो मुझसे हारे। मैं तो मजाक में लड़ पड़ा लेकिन जीत गया। अब ब्लॉक प्रमुख हो गया तो फिर मैंने जवानी का रंग वहाँ दिखाया। मैं गांव-गांव भ्रमण करना, गांव में रहना, गांव के सवालों को करना, अधिकारियों को लेकर के जाना।
अच्छा।
मैंने शाखा प्राइमरी स्कूल खोले जगह जगह। डीएम को मनाया, उनसे कहा भाई हमारे वहाँ प्राइमरी स्कूल के लिए भी चार पाँच किलोमीटर जाना पड़ता था। मैंने कहा भाई एक अध्यापक वहीं दे दो, तीन वर्ष तक का बच्चा अपने गांव में पढ़ लेगा।
हम्म।
उसके लिए जो चीड़ की फुनियाँ होती हैं उसके छप्परे बना करके तीन तक की कक्षाएं जो है गांव में संचालित होने लगे। आज वो सब प्राइमरी नहीं, उसमें से कुछ कुछ जूनियर हाई स्कूल हो गए, कुछ हाई स्कूल हो गए। बारह हाई स्कूलों की नींव डाली मैंने प्राइवेट सेक्टर में। आज वो हाई स्कूल इंटर कॉलेज के रूप में है।
तो ये बताइए जी।
तो इसलिए जो भिकियासैंण का ब्लॉक है, मुझे फ़ख्र है इस बात का, मैं इतने चुनाव लड़ा ज़िंदगी में, कभी नहीं हारा, कभी कभी नहीं हारा।
हम्म। कभी नहीं
बड़ी बड़ी आंधियों में भी वो ब्लॉक मेरे साथ खड़ा रहा। जब जब राम लहर आई उस समय भी जो है वो मेरे साथ, हाँ मेरे साथ रहा।
अल्मोड़ा का ये ब्लॉक साथ रहा। ये आप चुनाव हारने जीतने का जिक्र कर रहे हैं, ये 1977 का क्या किस्सा है? टिकट मिल गया, फिर केसी पंत ने टिकट कटवा दिया, क्या हुआ था?
आपको किसने बता दिया? तो राज की बातें हैं। ऐसा हुआ, टिकट मिला मुझको, वैलार रवि और प्रियरंजन दास मुंशी, ये लोग यूथ कांग्रेस के नेता थे और वो वर्किंग, हाँ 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 हमारे हमारे अध्यक्ष थे।
जी। प्रियरंजन दास मुंशी तो उसके पहले पहले निर्वाचित अध्यक्ष भी थे यूथ कांग्रेस के।
और जब लखनऊ विश्वविद्यालय में जब मैं पढ़ता था तब से वो मुझे जानते थे, क्योंकि मैं वहाँ यूथ कांग्रेस की एक्टिविटी में वो रहा था। फिर इंदिरा जी के साथ, इंदिरा जी को जब लखनऊ विश्वविद्यालय में लेकर के आए थे तो वहाँ से यूथ कांग्रेस में, पहले एन एस वाई में, फिर यूथ कांग्रेस में हमारा पदार्पण हो गया था। तो सब वो जान पहचान का फ़ायदा उठा करके सतहत्तर में कोई कैंडिडेट नहीं मिल रहा था, मैं खड़ा हो गया तो मुझे टिकट मिल गया। अब उस समय टिकट टिकट कहते थे उसको, तो मैं कुछ धन, आ, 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 उस समय नहीं था ना कांग्रेस, कांग्रेस, कांग्रेस उस समय लोकसभा
77 में कैंडिडेट नहीं मिल रहा था। हरीश जी कह रहे हैं कि कैंडिडेट नहीं मिल रहा था। लोग कहते हैं कि हरीश जी संजय गांधी के हरावल दस्ते के मेंबर थे और संजय गांधी के कोटे से, यूथ कांग्रेस के कोटे से टिकट ले आए।
वो अस्सी में,
नहीं, 80 पर तो आएंगे, 77 का क्या वाकया है?
सतहत्तर में उन जो है मैं गया तो उस समय ये जो वो था संजय जी इतना हस्तक्षेप नहीं करते थे, लेकिन बैला रवि और इन्होंने कहा भाई Harish Rawat को
प्रियरंजन दास मुंशी और वायलार रवि ने आपकी पैरवी की,
पैरवी की, मुझे टिकट मिल गया।
आप आ गए अल्मोड़ा।
अब अब ना मैं झंडा पोस्टर लेकर के जितना होता था छोटा छोटी पूंजी से लेके आया, कुछ सामान ही आईसीसी में रह गया।
दिल्ली में।
दिल्ली में हमारे गांव घर के लोग वहाँ करते थे, वहाँ छूट गया। तो मैंने गजरौला आकर के टेलीफोन किया, मैंने कहा वो सामान मेरा वहाँ पर रखा है, कोई आने वाला मिलेगा तो इधर को भेज देना। और उन्होंने कहा क्या करोगे वो सामान का? मैंने कहा क्या हुआ? उन्होंने कहा वो शाम की मीटिंग में तुम्हारा टिकट कट गया, वहाँ से
बुद्धि सिंह का टिकट हो गया
बुद्धि सिंह जी को मिल गया, बुद्धि सिंह जी को मिल गया। मैंने भगवान को हाथ जोड़े और रानीखेत पहुंचा। स्टेशन पर बुद्धि सिंह जी को का दूसरे दिन आना था सुबह, मैं इंतज़ार में खड़ा हो गया। मैंने झंडे वंडे उनको सौंपे और बुद्धि सिंह जिंदाबाद कहते हुए गाँव गाँव मैंने कहा चलो प्रचार। उस समय मैं यूथ कांग्रेस का डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट था, डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट था।
जी।
तो ठीक हुआ। बुद्धि सिंह जी का तो उस समय कांग्रेस की लहर नहीं थी, जो होना था हो गया।
मुरली मनोहर जोशी जनता पार्टी के टिकट पर जीते और सांसद बने।
बने, हमारे बहुत योग्य व्यक्ति थे और मुझे पार्टी ने उनके खिलाफ उम्मीदवार बनाया अस्सी में।
1980 में। जी।
उस समय मैं नहीं जीता, उस समय कांग्रेस जीती, उस समय इंदिरा गांधी जी जीती। मुरली मनोहर जोशी जी को हराने की, उनके बराबर खड़े होने की मेरी कोई शख्सियत शख्सियत नहीं थी। मैं तो बहुत आ, उनके तुलना में बहुत छोटा कार्यकर्ता था, लेकिन ये इंदिरा जी का नाम था तो जीत करके पार्लियामेंट पहुंचे।
इकतीस बत्तीस साल की उम्र में सांसद।
सत्ताईस साल की उम्र में।
आपका बर्थ कब का है? 59,
मेरा forty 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 eight.
सॉरी 48। हाँ, तो 48 के हिसाब से बत्तीस साल के हुए 1980 में।
हाँ हाँ, बत्तीस बत्तीस साल।
हाँ, अच्छा ये बताइए, बुद्धि सिंह को टिकट कैसे मिला था? केसी पंत ने आपका नाम कटवाया था?
वो बुद्धि सिंह जी उनके नज़दीक थे ना, और मैं ज़रा सा युवा लोगों से केसी पंत जी थोड़ा सा थल्ले थल्ले वाले, अरे वो हमको संजय गांधी ब्रिगेड समझते थे, तो हम लोगों समझते थे भाई ये लोग कहाँ।
हम्म, क्यों, क्या वजह थी? आ,
और जब उस समय उनके बड़ा नाम था तो कोई बात नहीं, वो टिकट कटना।
हम्म, कई लोगों ने कहा कि अल्मोड़ा में एक ठाकुर वर्सेस ब्राह्मण लॉबी भी बड़ी चलती है, इसलिए भी आपका पत्ता कटवा दिया गया।
हाँ
सत्य है?
नहीं नहीं, ऐसा नहीं, ऐसा नहीं, ऐसा नहीं। केसी पंत तो ठाकुरों के डार्लिंग थे।
डार्लिंग थे।
हाँ, तो डार्लिंग थे, तो ऐसा नहीं था।
अच्छा जी,
और मैं एक बात कहना चाहता हूँ, हमारे वहाँ के कोई भी किसी भी शीर्ष नेता ने कभी इस तरीके का प्रयास नहीं किया, क्योंकि हाँ हाँ, क्योंकि चाहे वो ब्राह्मण रहा हो चाहे ठाकुर रहा हो, और जिसने किया
हाँ जी, हाँ, जाति को नहीं लाए। हम्म,
यहाँ की तासीर दूसरी है। यहाँ शिक्षा का प्रतिशत जो है पचासी प्रतिशत से ऊपर ही होगा कुछ जो है। तो इस इस राज्य के अंदर आप अच्छे विचारों के साथ, अच्छी पार्टी के साथ, अच्छे काम के साथ तो बढ़ सकते हैं।
आप कह रहे हैं कि अच्छे काम से बढ़ सकते हैं। पुराने जानकारों ने कहा Harish Rawat 1980 में इंदिरा लहर में जीते, उन्नीस सौ चौरासी में इंदिरा जी की हत्या के बाद सहानुभूति लहर में इतने बड़े मार्जिन से जीते कि मुरली मनोहर जोशी लौट के अल्मोड़ा नहीं आए फिर। लेकिन उन्नीस सौ नवासी में आप चुनाव हार रहे थे Uttarakhand क्रांति दल के एरी साहब से, इसलिए आप पिथौरागढ़ से आए, अल्मोड़ा में अपने कुर्ते फाड़ लिए, कहा कि देखो पिथौरागढ़ वालों ने हमारा क्या हश्र किया, वोटों का डिवाइड हुआ और तब किसी तरह आप ग्यारह हज़ार से जीत पाए।
देखिए, इससे बड़ा झूठ कुछ है ही नहीं।
तो ये कहानी क्यों चलती है आपके बारे में?
नहीं, मैंने कहा ये इससे बड़ा झूठ कुछ नहीं है, लोग कुछ कारण गढ़ लेते हैं।
जी।
आ, और उस समय ये था, मैं बाघ बाघ इनका चिन्ह बाघ था, तो नौजवानों में हाँ जनता दल के उम्मीदवार थे, उनका सपोर्ट था, तो इसलिए हवा उस समय जनता दल की थी, मगर उस हवा में भी लोगों ने हमारा साथ दिया।
काशी सिंह एरी जी का, Uttarakhand क्रांति दल के। जी, सपोर्ट था जनता दल का। हम्म। हम्म।
और सत्यता यह है कि मैं चुनाव प्रचार के अंतिम समय में पिथौरागढ़ था, तो ये तो मेरे लिए खबर है,
हम्म। तो ये कुर्ता फाड़ने वाली कहानी क्यों चलती है?
कहाँ कहीं से नहीं, ये पता नहीं किसने चलाई, मैंने तो पहली बार सुना है।
अच्छा।
हाँ, मैं ऐसा कुछ नहीं है, और मैं नहीं समझता काशी सिंह ने भी ऐसा कहा हो, क्योंकि वो राज्य आंदोलन के बड़े मूर्धन्य नेता थे, बल्कि ये सब मेरे हिस्से आए, जसवंत सिंह, काशी सिंह, विपिन तिवारी, और मैं कभी मैंने इनके साथ कि भाई इनको मैं ख़त्म करूं, क्योंकि मैं ये समझता था कि ये राज्य की जो अलग राज्य की धारणा है, जो सोच है, इस सोच को मैं भी पसंद करता था, लेकिन मैं कांग्रेस को के साथ पसंद करता था, क्योंकि मुझे लगता था कि यदि राष्ट्रीय राज
तो कांग्रेस के राज्य में आपने क्यों नहीं बना, बना दिया अलग राज्य?
धीरे धीरे कांग्रेस जैसे पार्टी को का चक्र घुमाना बड़ा टाइम लगता है। आप लगाइए, इतना बड़ा राज्य आंदोलन हो गया, इतने बड़े मुजफ्फरनगर जैसे और दूसरे कांड भी हो गए, हाँ वही मुजफ्फरनगर का, ये सब हो गए, लेकिन कांग्रेस को सहमत करवाने के लिए मुझे कलकत्ता में सफलता मिली, और कलकत्ता में कांग्रेस ने अधिवेशन में कर प्लीज नहीं, हाँ उस समय,
रामपुर तिराहा कांड, कलकत्ता अधिवेशन की बात कर रहे हैं आप? ये वही अधिवेशन है जिसमें सीता, जिसमें प्रणब मुखर्जी और ममता बनर्जी का झगड़ा हुआ था।
हाँ वही वही वाला, उस समय कांग्रेस में मैं सेवा दल का चीफ था, मैंने अंदर अपने इतने समर्थक भर दिए सेवा दल वाले कि ताली बजाने के लिए, और किसी तरीके से सीताराम केसरी जी जैसे ही मंच से हटे, वो विदेशी मेहमानों से मिलने के लिए गए, मीरा कुमार जी की अध्यक्षता में जो है, मैंने माधवराव सिंधिया जी स्वर्ग में हैं, उन्होंने बड़ी कृपा की, उन्होंने राजनीतिक प्रस्ताव में इस प्रस्ताव को जोड़ दिया कि कांग्रेस छोटे राज, राज्यों के पक्ष में है, Uttarakhand से ही छोटे राज्यों के पक्ष में है, और प्रस्ताव पारित हो गया।
हाँ। हम्म। जी।
जिसमें प्रस्ताव पारित हुआ, हमने खूब हाथ खड़े करवा दिए, तालियां बजवा दी। तो बाद में केसी जी को मालूम पड़ा तो बड़े नाराज़ हुए मुझसे। माधवराव सिंधिया बड़े नाम थे, उनसे कुछ कह नहीं सके, लेकिन उनको था कि Harish Rawat इसके पीछे था, और ये ये और जितेंद्र प्रसाद, राजेश पायलट, ये सब लोगों ने मिल करके ये सब कर किया है। लेकिन उसका प्रभाव ये हुआ, ये तीन राज्य बन गए, एक राष्ट्रीय सहमति बन गई। यदि यदि राष्ट्र देखिए देखिए भाजपा की स्थिति ऐसी नहीं थी जब तक कांग्रेस विरोध कर रही थी और राजनीतिक दल भी विरोध कर रहे थे राज्यसभा, हाँ हाँ, तो कांग्रेस के पक्ष में आने के बाद सारे छोटे दल के पास कोई ऑप्शन नहीं रहा, सबने कहा अब तो ये राज्य बनेगा ही बनेगा, वो पक्ष में आ गए।
भाजपा कहती है हमने बनाया, आप अपने, आप उसका श्रेय खुद ले रहे हैं। अच्छा, राज्यसभा में बहुमत। हम्म।
तो कांग्रेस के छोटे राज्य के पक्ष में आने से राष्ट्रीय सहमति बनी। और एक और बड़ी खबर यह है कि हमारे जितने बड़े नेता थे, केसी पंत जी हों, नारायण दत्त जी हों, इन किसी ने भी उस प्रस्ताव में दस्तखत नहीं किए थे।
हम्म। हम्म।
जो प्रस्ताव थे उसमें छोटे छोटे जो पीसीसी मेंबर थे उन लोगों का अभियान था और हम सफल हुए।
आप सफल हुए। ये नरसिम्हा राव का राज रहा उन्नीस सौ इक्यानवे से छियानवे तक। उस दौरान Harish Rawat सफल नहीं हो पाए। इतने वरिष्ठ नेता, तीन बार के सांसद, उन्नीस सौ इक्यानवे में चुनाव हार गए। कोशिश करते रहे दिल्ली दरबार में चक्कर लगा के कि राजनीतिक पुनर्वास हो जाए, लेकिन राव के दरबार में नहीं चली।
राव साहब मुझको पसंद नहीं करते थे क्योंकि उनको मालूम था ये सोनिया गांधी के अनंत भक्त हैं और मैं चेहरा देख करके अपनी सोच को, समझ को नहीं बदलता हूँ, ये सत्यता है। मगर ना उन्नीस सौ नवासी से चंद्रशेखर के सरकार के गिरने तक पार्लियामेंट में राहुल राजीव जी के नेतृत्व में मेरी इतनी बड़ी भूमिका थी। उस समय मैं कांग्रेस के लीडिंग फिगर्स में था।
आप चीफ विप थे तब?
मैं हाँ, मैं भी, भी था, डिप्टी चीफ था। तो हाँ, तो इतनी बड़ी भूमिका थी कि उसको नकार नहीं सके और उनको मुझको सेवा दल का चीफ बनाना पड़ा।
डिप्टी चीफ विप थे। हम्म।
और हमने सेवा दल खड़ा किया देश के अंदर पूरा। तो बाद में मुझसे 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 नरसिम्हा राव जी ने कहा कि हरीश, संगठन में मैंने कई डिसीजन लिए, तुम्हारा डिसीजन, तुम्हारा, तुमको बनाने का डिसीजन मैंने नहीं लिया, मगर ये डिसीजन जो है it was the most wisest most wisest decision.
पर आपके लिए तो
तो ये आ, हमने करके दिखाया। लेकिन नरसिम्हा राव जी में एक क्वालिटी थी, वो बहुत गहरे व्यक्ति थे और उनसे कुछ कहलवाना बड़ा कठिन था। और मैंने जब मुजफ्फरनगर कांड हुआ, मैं एक डेलीगेशन लेकर के घुसा, इतनी गालियां दी, मुझको तो ये था कि मैं बाहर आऊँगा तो सेवा दल से निकाल दिया गया हूँ।
आपने गालियां दी नरसिम्हा राव को।
हाँ, बड़ी सुनाई। मैंने कहा भगवान तुमको नरक में डालेगा, क्यों मुलायम सिंह का सपोर्ट कर रहे हो, क्यों ये कर रहे हो, यह हो गया हमारे साथ। मैंने कहा हमारे
एक सेकंड, मैं सही समझ रहा हूँ, Harish Rawat ने प्रधानमंत्री को गालियां दी।
उनके घर में उसके साक्षी मेरे साथ आज भाजपा में हैं, किशोर उपाध्याय हमारे पूर्व अध्यक्ष, उनसे ज़रा पूछ के देखे, त्रिपन सिंह नेगी जी, कम्युनिस्ट पार्टी के भी कुछ लोग थे, सब लोग थे।
हाँ। हाँ,
इतना सुना दिया नरसिम्हा राव जी को, चुप रहे, एक शब्द कहा उन्होंने। उन्होंने कहा हरीश सब बात ठीक है, मैं बहुत दुखी हूँ बहुत, और तुम्हारे तुम लोगों का क्रोध मेरे समझ में आता है और मैं समझता हूँ ये उचित क्रोध है, मगर मैं तुम्हारे कहने पर यदि कुछ भी मान लूँगा तो वो लोगों को ग्रहण नहीं होगा। तुम एक काम करो, कुछ प्रमुख Uttarakhand के लोगों को बुलाओ, मैं केंद्र शासित स्टेचर दे देता हूँ। वो केंद्र शासित देने के लिए तैयार थे। पहले पहले वो चाहते थे एक स्वायत्तशासी परिषद दे दे, क्योंकि उत्तर प्रदेश, हाँ, क्योंकि उत्तर प्रदेश के नेतृत्व का दबाव था, वो विभाजन नहीं चाहता था।
Uttarakhand पहाड़ी इलाके को,
तो वो ये नहीं चाहते थे। नरसिम्हा राव जी के दिमाग में था, मुझसे, मैंने उनके दिमाग को जो रीड किया, उनके दिमाग में ये था कि उनके ऊपर ये दोष लगेगा कि उत्तर प्रदेश की राजनीति को ख़त्म करने के लिए और विशेष तौर पर नारायण दत्त की राजनीति को ख़त्म करने के लिए, हाँ, ये इन्होंने ये राज्य बना दिया।
हाँ, क्योंकि वो भी विरोधी खेमे में थे, नारायण दत्त तिवारी, अर्जुन सिंह। हम्म
और वो प्रूव कब हुआ, जब हमने कुछ लोगों की मीटिंग बुलाई उनके घर में, वहाँ नारे लगे नरसिम्हा राव के खिलाफ। लोगों ने जब नरसिम्हा राव जी केंद्र शासित घोषित करने के मूड में आ गए, बड़े प्रसन्नचित थे, लेकिन नारेबाजी शुरू हो गई।
हम्म ये किसने एनडी तिवारी के समर्थन करवाई?
अब जो भी थे, मैं उस बात पर नहीं जाता, दिवंगत नेताओं को हमेशा प्रणाम किया जाता है, लेकिन हुआ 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 वो नहीं हुआ हुआ हुआ।
दिवंगत नेताओं को प्रणाम है, लेकिन सत्य भी तो अपनी जगह है रावत जी।
ये ऐतिहासिक सत्य है कि पहली बार प्राइम मिनिस्टर के घर में प्राइम मिनिस्टर के खिलाफ नारे लगे, और वो Congress के लोगों ने लगाए, Uttarakhand के लोगों ने लगाए।
और पहली बार प्राइम मिनिस्टर को ऑन टेबल किसी ने ये कहा नरक में जाओगे, चार धाम हमारे वहाँ हैं, बद्रीनाथ केदारनाथ तुम्हारा नाश करेंगे, ये सरकार का नाश करेंगे।
अच्छा, एक बात बताइए हरीश जी, एक सामान्य राजनीतिक सूझबूझ तो ये कहती है कि अगर नरसिम्हा राव की एनडी तिवारी से अदावत थी, जो कि थी ही, तो वो Uttarakhand में जो एनडी तिवारी का विरोधी खेमा है उसको प्रश्रय दें, यानी आपको प्रश्रय दें, तो राव साहब ने आपके ऊपर हाथ क्यों नहीं रखा?
हाँ। नहीं, हालत ये थी, बैंसिंग कमेटी ने उत्तर प्रदेश के कांग्रेस जनों ने कहा Harish Rawat को उत्तर उत्तर प्रदेश कांग्रेस का अध्यक्ष बना देते हैं अंतिम, लेकिन नरसिम्हा राव जी जो है डर गए, मगर डरते डरते भी एक राजनीति कर गए।
हाँ, क्या
उन्होंने नारायण जी से कहा भाई बनाना तो हरीश ही रावत को पड़ता है, सब चारों तरफ दबाव है, अब एक ही तरीका है मेरे पास, आप खुद जाते हैं
प्रदेश अध्यक्ष बन के
हाँ तो प्रदेश नहीं बनाते। जब नारायण जी ने मुझसे कहा आ, वो मगर माँ हमारी पहाड़ी भाषा में, हाँ?
क्या कहते थे आपको, कैसे बुलाते थे, क्या संबोधन करते थे?
उन्होंने कहा भाई भाई बताते थे, बड़ा प्यार करते थे। और ना, नारायण जी तो इतने मीठे स्वभाव के व्यक्ति थे कि मिठास उनके सामने शर्मिंदा हो जाती थी। तो उन्होंने
लोग कहेंगे कि ये आप व्यंग में कह रहे हैं।
ना ना ना, ये हकीकत है।
अच्छा।
मैं दो बातों में was a perfect democrat, perfect super super most democrat. एक विनम्रता में, वो तो पेड़ पौधों को भी हाथ जोड़ते थे, पशु पक्षियों को भी जो है। और मुझको ये सिखाया उन्होंने, ये सिखाया, मैंने उनसे ग्रहण किया।
अच्छा,
दूसरी बात, क्रोध तो उनमें था ही नहीं। मैंने एक बार उनको क्रोधित देखा, अब देखा उस उस जिक्र, उसका मैं जिक्र नहीं करूँगा, लेकिन कभी जो है मैंने उनको
कब? अब कहानियां आप अधूरी छोड़ रहे हैं, दर्शक कहेंगे बुजुर्ग नेता हैं, बता नहीं रहे हैं किससे।
वो कभी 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 आप lallantop फिर दूसरी बार बुलाएगा तो मैं कभी इस इसको शेयर करूँगा। लेकिन ये इस नारायण जी ने मुझसे कहा क्या करूं, ऐसा ऐसा कह रहे। मैंने कहा ये नरसिम्हा राव ने फांस दिया आपको, हाँ आप अपनी गत खराब मत करिए।
हम्म।
हाँ मुझ लोग कहेंगे कि Harish Rawat को रोकने नारायण चले गए, मेरा स्टेचर तो बढ़ जाएगा, लेकिन आपका स्टेचर घटा दिया है इन्होंने, आप मेरे उस चक्कर में ये इन्होंने फांस दिया है आपको।
हम्म। हम्म।
तो ऐसा था, ये है, ये ये ऐतिहासिक फैक्ट है।
अच्छा, तो नारायण दत्त तिवारी ने अलग पार्टी बना ली, सोनिया जी आई तो वापस आ गए, नरसिम्हा राव का दौर बीत गया, लेकिन आप अल्मोड़ा से लगातार चुनाव हारते रहे। उन्नीस सौ इक्यानवे, उन्नीस सौ छियानवे, उन्नीस सौ अंठानवे, उन्नीस सौ निन्यानवे, लगातार चार चुनाव।
निन्यानवे देखिए मौसम ही ऐसा था। दो हज़ार
और 2004 में आपकी पत्नी भी हारी।
उन्नीस सौ, हाँ मैं वही कह रहा हूँ, उन्नीस सौ छियानबे में कोई उम्मीदवार ही नहीं मिल रहा था। यहाँ ये था कांग्रेस के खिलाफ इतनी, मतलब नरसिम्हा राव Uttarakhand का काव, ये नारा था जब जब काव, काल, काल जत।
Uttarakhand का अच्छा अच्छा।
तो उनको हमने उम्मीदवार खड़े किए, प्रॉम्प्टिंग करके ज़बरदस्ती खड़े किए ताकि राष्ट्रीय पार्टी के उम्मीदवार तो हों सब जगह। तो लड़े, तो विपरीत पर अति विषम परिस्थितियाँ थी, तब भी लोगों ने मुझको डेढ़ लाख के करीब ज़्यादा वोट दिए। फिर आगे एक वोट का सवाल अटल जी का,
उन्नीस सौ अंठानवे।
उसमें भी जो है अटल लाने हैं तो Harish Rawat जैसे लोग उसमें बह गए। निन्यानबे में ज़रूर जो है कांटे की टक्कर रही, मेरा ज़रा सा मैनेजमेंट सिस्टम फेल हो गया।
हम्म।
मैं अल्मोड़ा के लोगों का बड़ा आभारी हूँ, एक चुनाव के अलावा वहाँ के लोगों ने हमेशा मुझको टक्कर में रखा
अच्छा, उन्नीस सौ निन्यानवे के
और कभी दूसरे स्थान से तो तीसरे स्थान पर खिसकने ही नहीं दिया, जबकि बड़े बड़े योद्धा वहाँ से लड़े, डी डी पंत जी लड़े, काशी सिंह ऐडी जी लड़े, भगत सिंह कोश्यारी जी लड़े, डॉक्टर मुरली मनोहर जोशी तो हैं ही हैं, तो लेकिन कभी मुझको पीछे नहीं खिसकने दिया। और
ये उन्नीस सौ निन्यानवे के जिस चुनाव के आप जिक्र कर रहे हैं हरीश जी, नहीं मैं पहले निन्यानवे के चुनाव का एक सवाल है, क्या ये सत्य है कि Harish Rawat ने जब देखा कि उन्नीस सौ निन्यानवे में वो करीबी मुकाबले में फिर से चुनाव हार रहे हैं, तो आप काउंटिंग सेंटर पर मेज से बैलेट पेपर लेकर भागे?
अब दो हज़ार, दो हज़ार
आपने कुछ बैलेट पेपर चबाने की कोशिश की?
नहीं, कुछ से तो काम ही नहीं चल रहा था, इतना बड़ा, इतना बड़ा कोई हिस्सा कोई चबा नहीं सकता था।
आप लेके भागे बैलेट पेपर?
ऐसा था, ऐसा था, हवा जब देखी उन्होंने तो काउंटिंग में हमारे लड़कों की जो मेहनत थी उसको दबाने की कोशिश की गई और मेरे वोट दूसरी जगह गिने जाने लगे।
जी। जी।
मैंने कहा भाई हार रहे हैं लेकिन फेयर काउंटिंग करो।
आपने चुनाव आयोग को शिकायत की, क्या नतीजा रहा?
हाँ की, और वहाँ वहाँ भी लड़े। अंतोगत्वा जो है उन्होंने फिर काउंटिंग स्टार्ट की, हमने कॉपरेट किया तो काउंटिंग रोकी गई, नारे लगे। और ये चबाने चुबूने का एक दो का अंतर होता तो चबाते चुबूते, जिस समय ये सब जिस नहीं कहीं नहीं भागे, वो गलत बात है।
हम्म। आपके कार्यकर्ता बैलेट पेपर लेकर भागे थे? जी अच्छा। फिर फाइनली 2009 में आप हरिद्वार से लोकसभा का चुनाव जीतते हैं, उसके बाद मुख्यमंत्री रहते हुए विधानसभा चुनाव जीतते हैं। देखिए ये पूरा किस्सा 77 में टिकट कटने से शुरू हुआ था।
और आज की तारीख में भी Harish Rawat के नाम के साथ जो सबसे ज़्यादा सुर्खी बनती है वो ये बनती है कि किस सीट से चुनाव लड़ेंगे पूर्व मुख्यमंत्री। आपके विरोधी कहते हैं, मुख्यमंत्री Pushkar Singh Dhami ने कहा आप अपने लिए एक सीट तो तलाश नहीं पा रहे हैं। पहले हरिद्वार रूरल में संभावनाएं तलाशते रहे, फिर कांग्रेस ने आपके नाम का ऐलान रामनगर से किया और आखिरी में आप लालकुआं में जाकर लड़ रहे हैं। रामनगर में कार्यकारी अध्यक्ष रंजीत रावत ने आपका विरोध किया और लालकुआं में भी आपके विरोध में कांग्रेस की बागी हैं वो कैंडिडेट जिनका नाम पहले ऐलान किया गया था, वो कैंडिडेट जो प्रीतम सिंह खेमे की मानी जाती हैं। कहा जा रहा है कि कांग्रेस के लोग ही आपको निपटाने में लगे हैं।
देखिए, 2002 में जब मुझे 2000 में अध्यक्ष बनाया तो Uttarakhand बिल्कुल सूखा था, उत्तर प्रदेश का भाग था और यहाँ राज्य आंदोलन की वजह से कांग्रेस की जड़ें बिल्कुल ख़त्म हो गई थी।
जी। जी। हम्म। हम्म।
किसी तरीके से 3000 किलोमीटर पदयात्राएं करके हमने कांग्रेस को खड़ा किया, कांग्रेस सत्ता में आई, मैं मुख्यमंत्री नहीं बन पाया।
हम्म। जी।
ठीक है, सब सत्यता है। 2002 में यदि मैं खुद चुनाव लड़ने लगता, कहीं से लड़ सकता था, अपने घर के क्षेत्र से लड़ सकता था।
हम्म।
अब वो क्षेत्र हमने किसी को जिनको दे दिए, जिन लोगों को जो पौधे लगा दिए, अब उन पौधों को अपने हाथ से कैसे काटूं, वो गृहस्थता मैंने नहीं की और ना आज भी करूँगा।
हम्म। हम्म।
जिनको हमने खड़ा किया। और इसीलिए 2017 में मैं जा रहा था, मुझको दो तीन जगहों से प्रस्ताव थे, लेकिन विनाश काले विपरीत बुद्धि, मुझसे केदारनाथ वाले कह रहे थे, उन्होंने तत्काल हमने एक नौजवान को टिकट दिया, उसको जिता भी दिया केदारनाथ वालों ने। वो मुझसे कहते थे कुछ ना करो तुम यहाँ खाली आ जाओ, हम जिताना चाहते हैं। मती मैं कुछ और बात, कुछ कुछ नहीं, कुछ और गणित रहा होगा।
किसकी सलाह थी कि आप हरिद्वार रूरल और किच्छा से जाकर लड़ें 2017 में?
मैं रामनगर नामांकन करना चाहता था उसके बाद, तो हमारे सलाहकार थे, प्रमुख सलाहकार रंजीत सिंह जी, उन्होंने कहा साहब मैं लड़ाते हो तो यहीं से लड़ाओ, नहीं तो मैं नहीं लड़ता हूँ।
हम्म। हम्म।
तो अब आखिरी मौके पर लड़ना तो कहीं से था ही। तो आ, हमारे कुछ मित्रों ने सलाह दी कि इच्छा आई है, उन्होंने कहा साहब यदि आप नहीं आएंगे तो मुस्लिम वोटों का ध्रुवीकरण बीएसपी की तरफ हो सकता है। हरिद्वार वालों ने भी वही खतरा जताया उस समय। तो उस खतरे को टालने के लिए, ताकि कांग्रेस की संभावनाएं बनी रहें, मैंने ये दो जगहों से लड़ने का निर्णय लिया। हाँ हाँ हाँ, मैं जानता था कठिन है, और ये भी हकीकत है, मैं दोनों जगहों वालों को बहुत धन्यवाद देना चाहता हूँ।
हरिद्वार रूरल और किच्छा।
जो व्यक्ति केवल नामांकन के लिए गया हो और गया ही ना हो, तो चुनाव में ये तो हो नहीं सकता। मैं मैं जो है अड़सठ सीटों पर घूमता रहा, कहीं मैं तो दो दो बार भी गया, क्योंकि अकेले कंपेनर था, तो इसलिए यह हालत पैदा हुई। 2002 में भी इसलिए हालत पैदा हुई कि लोनली कैंपेनर था। 2007 में भी वही, 2012 में भी, इसलिए कॉन्स्टिट्यूंसी नहीं बना पाया। हमने हमेशा पार्टी को प्रेफर किया।
अल्मोड़ा क्यों नहीं गए आप लौट के? इतनी दफा सांसद रहे वहां से, अल्मोड़ा की किसी भी सीट से आप नहीं लड़े फिर?
अब वहाँ पौधा हमने लगाया, नौजवान था डिग्री कॉलेज का, उसको टिकट दिया।
अच्छा
अब उससे कहते तू तू ते, तेरी गर्दन काट देता हूँ करके। अब पीछे इस इस बार एक लड़का जो है वो लगातार धारचूला से जीते आ रहा था।
अच्छा, तो इस बार कैसे तय किया?
मैं जानता हूँ धारचूला से मैं खाली खड़ा भी हो जाता, मुझे जीता करके भेज देते लोग, लेकिन और डीडीहाट से भी भेज देते, लेकिन अब वहाँ उन नौजवानों को हमने लगाया।
हम्म,
और बल्कि वो हरीश धामी तो ऐसे व्यक्ति थे जिन्होंने मुझको लड़ाने के लिए, जिस समय एक जगह से चुनाव लड़ना था तो विधानसभा से बिना मैं इससे बातचीत किए इस्तीफा दे दिया।
धारचूला वाले।
हाँ, जब मुझे धारचूला जाना पड़ा, नहीं तो मैं तैयारी जोगी वाला मैं कर रहा था उस समय लड़ने की जो है। तो आप ऐसे लोगों का टिकट काट करके देखो, आप राजनीतिक जीवन में चाहते हैं लोग आगे बढ़ें, आप अपने हाथ से उनकी गर्दन नहीं काट सकते।
हरीश जी, नेता खुद सक्षम रहेगा तभी तो अपने लोगों को आगे बढ़ा पाएगा, खुद ही चुनाव नहीं जीत पाएगा तो दूसरों के लिए क्या करेगा?
और लालकुआ में भी देखिए, हाँ ये भी है, ये तो ये तो ये तो ये तो समझ ये तो समझने वालों ने समझना चाहिए था। रणजीत सिंह रावत जी ने, आप उनसे किसी से पूछ लीजिए कि उनके राजनीति की शुरुआत कहाँ से हुई, कैसे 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 दिग्गजों के बीच से निकाल करके खड़ा करके मैंने उनको इस मुकाम तक पहुंचा।
बड़े खास थे आपके।
लेकिन अब मान लिया उनको वो शर्ट से भी जीत सकते, मैंने ऐसा नहीं था कहा, और जहाँ से अल्टीमेटली गए तो, लेकिन अब उन्होंने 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 मैं वो जाने और पार्टी जाने, मैं क्या जानूं।
तो उन्होंने इस बार 2022 में रामनगर से आपकी दावेदारी पे सवाल क्यों उठा दिया?
पार्टी ने, मैंने पार्टी से कहा मैं इस बार भी चुनाव कंपेन में जाना चाहता हूँ, मैं जिताने का काम करूँगा, आप मुझे एक जगह बांधिए मत, क्योंकि मैं दूध का जला हूँ, अब छाछ भी फूक फूक करके पीऊँगा। तो मैं
आप कैमरे पे ये कह रहे हैं, लेकिन पार्टी की जो आपके दूसरे नेता हैं वो कह रहे हैं कि Harish Rawat अड़े पड़े थे, मेरे लिए भी सीट, मेरी बेटी के लिए भी सीट, और जो सीट मैं चुनूंगा वो सीट, इसलिए आपकी बेटी को हरिद्वार रूरल में अनुपमा रावत को दिया गया और आप रामनगर पर अड़े थे।
आप आपने बहुत गहरी बात पूछ ली, और मैं समझता हूँ पार्टी के किसी शीर्ष व्यक्ति ने ये नहीं कहा होगा, जो you are you are you are in know of the things, उन लोगों ने नहीं कहा होगा, क्योंकि उनके सामने चीज़ें बिल्कुल क्रिस्टल क्लियर थी।
मैं प्रदेश स्तर के नेताओं की बात कर रहा हूँ। जी,
मैंने कहा कि आप निर्णय करो, मुझे लड़ना है नहीं लड़ना है। तो जब कहा गया कि लड़ना चाहिए तो मैंने कहा मैं रामनगर से लड़ सकता हूँ,
हम्म।
और मैंने कहा जो वहाँ उम्मीदवार हैं वो सल्ट से लड़ सकते हैं, क्योंकि वो सल्ट से पहले विधायक रहे हैं, हाँ, रणजीत सिंह रावत।
रणजीत सिंह रावत।
तो ये तो वेरी आइडियल अरेंजमेंट, एक बड़ा आदर्श कॉम्बिनेशन भी, उनको भी मदद होती, मेरी भी मदद। और मैंने उसे हाथ जोड़ के कहा, मैंने कहा यार एक बार में नहीं, नहीं रिश्तेदार नहीं लगते, लेकिन मैंने अपने सगे भाई की तरीके से उनको रखा, खड़ा किया जो भी, और उन्होंने भी किया, ऐसा नहीं कि एक तरफा था, वो लोग भी समझ हमेशा मेरे साथ रहे।
रिश्तेदार भी लगते हैं आपके? हम्म हम्म। जी।
अब आज नहीं है तो इसका अर्थ ये नहीं है कि पुराना सब घास कूड़ा है, तो मैं ये नहीं कहूँगा, लेकिन उन्होंने प्रतिष्ठा का सवाल बना लिया कि मैं यहीं से लड़ूंगा।
फिर लाल कुआं का चुनाव?
मैंने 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 पार्टी से कहा, मैंने कहा देखिए मुझे रामनगर से ही लड़ाई है, मैं रामनगर से ही लड़ूंगा।
जी।
उन्होंने कहा निर्दलीय खड़े हो, होऊंगा। मैंने कहा कोई खड़ा हो अब, मैं अब रामनगर को बैठे नहीं कर सकता। मैंने राजनीति वहीं से सीखी है, मैं अंतिम दौर में अपने जीवन के रामनगर की सेवा करना चाहता हूँ, मैं वहीं जा रहा हूँ।
अंतिम दौर में क्या आपका ये आखिरी चुनाव है?
हाँ, मैंने कहा अब देखिए नई लीडरशिप खड़ी करेंगे, रोज़ हम ही रहेंगे आगे, कुछ और काम करेंगे। राजनीति के अंदर बहुत सारे काम हैं, पार्टी के लिए बहुत सारे काम हैं।
आप 2022 के बाद चुनाव नहीं लड़ेंगे?
उनका उन उन मैं ये तो नहीं कहूँगा, ये तो नहीं कहूँगा परिस्थितियाँ क्या आती हैं, क्या चुनौतियाँ आती हैं, ये सब सब पर निर्भर करता है।
ये लाल कुआं का चुनाव फिर कैसे हुआ?
हम हम समय हम समय के अधीन होते हैं।
जी बिल्कुल।
लेकिन जब वो पार्टी के लोग घबरा गए, कहने लगे साहब उसने धमकी दे दी कि मैं दस बारह निर्दलीय खड़े करूँगा, ये करूँगा वो करूँगा, तो पार्टी के सब लोगों ने कहा था बड़ी हलचल रहेगी, सबका ध्यान रामनगर पर रहेगा, हम चिंतित नहीं होंगे, ये नहीं हो चिंतित रहेंगे, तो आप लाल कुआं जाइए।
हम्म।
और मैंने पूछा, मैंने कहा भाई लाल कुआं में आदर्श व्यक्ति जीतने के लिए जो है वहाँ दो व्यक्ति हैं, हरीश दुर्गापाल जो पहले लड़े थे, वहाँ की धरती हरीश हरीश कह रही है, मैं उनका हक नहीं मारूंगा, और हरेंद्र बोरा, उन और दोनों इक्वल फुटिंग में है, मैं उनका हक नहीं मारूंगा।
हम्म। फिर संध्या डालाकोटी का टिकट कैसे हो गया?
तो पार्टी ने कैसे संध्या दिया, पार्टी के कुछ लोगों ने यहाँ से महिलाओं को भी देना है, सब बातें हुई। बल्कि
प्रीतम सिंह आपकी बात नहीं सुनते हैं क्या टिकट वितरण में?
मैं ये तो नहीं कहूँगा, लेकिन राजनीति में कोई किसी का समर्थन करता है, कोई किसी का समर्थन करता है। और जब मैंने ये सुनिश्चित कर लिया, जब मुझे पार्टी के मैनेजर्स ने बताया कि सबसे बात हो गई, आपका स्वागत होगा, और जब मैं
जब आप पार्टी का मैनेजर कह रहे हैं तो आपका तात्पर्य प्रभारी देवेंद्र यादव से है क्या?
नहीं, मैं उनसे अकेले उनसे नहीं है, मैं उस नौजवान को दोष नहीं दूंगा, लेकिन उसमें बहुत सारे लोग, मैं ये सब चीज़ें जो है बात बात का नहीं, बात का बतंगड़ बनाती हैं, तो वो चीज़ अब पृष्ठभूमि में है।
जी, किसे देंगे दोष? कैमरे पे नहीं कहेंगे।
अब तो जो है आ, वो बेटी भी जो है एक प्रतिद्वंदी के रूप में है। और हाँ हाँ हाँ
संध्या डालाकोटी निर्दलीय हैं। बड़ी कोशिश की आपने उन्हें बिठाने की, पर वो मानी नहीं।
हाँ मैंने समझाया, उनके सामने लंबा भविष्य था और मैं चाहता था, और मुझे बहुत गहरी वेदना है इस बात की कि मुझे एक बेटी, मैं तो समझा कि वो भी सहमत है, यदि मुझे मालूम भी होता, लेकिन जिस तरीके से दो ऑप्शन रह गए, मैंने आखिरी सर में भी पार्टी के किसी व्यक्ति से कहा कि मैं नहीं लड़ रहा हूँ, मैं पार्टी लड़ाऊँगा, लेकिन पार्टी के मनोबल पर बड़ा ख़राब असर पड़ता पूरे राज्य के अंदर कि रामनगर से लालकुआ गए और लालकुआ में भी नहीं लड़े, तो इसलिए लड़ाई के अंदर पार्टी के मनोबल पर असर न पड़े। मैंने फिर ये आ, ऐसा घूंट जिसको मैं पीना नहीं चाहता था, इसलिए इसलिए कि एक बेटी कह रही है कि मैं लड़ती हूँ, तो मैं मैं क्यों कहूँ अपनी एक बेटी से कि तू ना लड़।
राजनीतिक पर्यवेक्षक कह रहे हैं हरीश जी कि आपका चुनाव फंसा है, और आपके पुराने साथी विजय बहुगुणा कह रहे हैं कि लाल कुआं आपके लिए मौत का कुआं साबित होगा सियासी रूप से।
मैं थैंक यू विजय बहुगुणा कहना चाहता हूँ, क्योंकि लाल कुआं अपने को मौत का कुआं सिद्ध नहीं करना चाहेगा। इस गाली का जवाब लाल कुआं ज़रूर देगा, और मैं तो लाल कुआं को अमृत कुंड समझता हूँ। असली अस, हकीकत हकीकत ये है कि रामनगर हो या लाल कुआं हो, ये मेरे लिए ये फुटहिल्स के ऐसे कॉन्स्टिट्यूंसीज हैं जिनमें भविष्य के Uttarakhand के निर्माण की एक मॉडल मैं खड़ा करने का काम कर सकता हूँ।
ये उनका था कि पॉलिटिकली आपके लिए मौत का कुआं साबित होगा।
मेरे सामने अपॉर्चुनिटी है इस समय कि मैं वो मॉडल खड़ा करूँ। आप ज़रा देखिए, वहाँ करीब नहीं भी होंगे, बहुत बड़ी पॉपुलेशन, करीब तीस परसेंट से ज़्यादा पॉपुलेशन ऐसी है जो जिनके गांव ज़मीनें हैं, जिनके पास खेती कर रहे हैं, पीढ़ियों से बस गए हैं, मगर मालिकाना हक नहीं है, राजस्व गांव का दर्जा नहीं है, खत्ते गोठ आदि के तौर पर है। दूसरी तरफ एग्रोनॉमी के लिए बहुत अच्छा क्षेत्र है, और एक सिडकुल और उसके प्रभाव से जो है इंडस्ट्रियल क्लाइमेट के लिए भी बहुत अच्छा। मतलब आप जिस तरीके का Uttarakhand बनाना चाहते हैं, जो कल्पनाएं हैं, उन कल्पनाओं को साकार करने के लिए धरती के रूप में रामनगर और लालकुआं दोनों मॉडल है। और मैंने अनंतोगत्वा स्थितियों को परख करके ये निर्णय लिया कि मैं ये चुनौती को ग्रहण करूंगा। और जिस Uttarakhand और उत्तराखंडियत की मैं बात कर, करता हूँ, जिसके लिए मैं लड़ता हूँ, एक प्रकार से मैं एक आखिरी स्तंभ हूँ बड़े नेताओं में जो इसको Uttarakhand और उत्तराखंडियत को समझते हैं। तो देखते हैं Uttarakhand और उत्तराखंडियत का उत्तराखंडियत का घर है लाल कुआं।
आप ये बातें कह रहे हैं हरीश जी,
तो मैंने मैंने सारी बातें उनके ऊपर छोड़ दी हैं लाल कुआं के ऊपर कि भाई करो जो तुम करोगे हमें मंजूर है।
ठीक बात है। आप ये बातें कह रहे हैं, उत्तराखंडियत की बातें, पार्टी के आखिरी बड़े पुराने नेता, लेकिन आपके आलोचक कहते हैं कि Harish Rawat बार बार आला कमान को ब्लैकमेल करते हैं और ये अब से नहीं पिछले 20 साल से कह रहे कर रहे हैं। एनडी तिवारी के सीएम रहते, बहुगुणा के सीएम रहते, विधायकों की परेड करवाते रहे और इस बार जब उनकी दाल नहीं गल रही थी तो उन्होंने एक ट्वीट किया। क्या है ट्वीट? कितनी अजीब बात, चुनावी रूपी समुद्र को तैरना है, सहयोग के लिए संगठन का ढांचा अधिकांश स्थानों पर सहयोग का हाथ आगे बढ़ाने के बजाय या तो मुंह फेर कर खड़ा हो रहा है या नकारात्मक भूमिका निभा रहा है। Harish Rawat सार्वजनिक रूप से कांग्रेस संगठन पर सवाल उठा रहे हैं, कह रहे हैं जिस समुद्र में तैरना है सत्ता ने मगरमच्छ छोड़ रखे हैं, जिनके आदेश पर तैरना है यानी पार्टी आला कमान, उनके नुमाइंदे हार पांव बांध रहे हैं। मन में बहुत विचार आ रहा है। Harish Rawat अब बहुत हो गया, बहुत तैर लिए, अब विश्राम का समय है। फिर चुपके से आवाज़ उठती है, न दैन्यम न पलायनम, उहापोह की स्थिति में हूँ, नया वर्ष शायद रास्ता दिखाए, मुझे विश्वास है भगवान केदारनाथ इस स्थिति में मेरा मार्गदर्शन करेंगे। इस ट्वीट को यूं पढ़ा गया कि आप पार्टी आला कमान के सामने अपनी चुनौती पेश कर रहे हैं। आप क्या कहेंगे?
इसमें चुन इसमें चुनौती क्या है?
कौन लोग थे जो आपका हाथ नहीं सहयोग कर रहे थे संगठन में?
ऐसा हकीकत है। आ, मैं कंपेन कमेटी का चेयरमैन बनाया जाता हूँ और जिला कांग्रेस कमेटी और ब्लॉक कांग्रेस कमेटी के अध्यक्ष जो है मेरी प्रोग्राम में भाग नहीं लेते।
जी।
यहाँ तक कि प्रदेश कांग्रेस अध्यक्ष भी साथ होते हैं तब भी भाग नहीं लेते। कौन देखेगा इस बात को? आज भी वही स्थिति है।
किसके इशारे पर हो रहा है ये?
लेकिन कुछ परिवर्तन आया, जब पार्टी ने क्लियरिटी की तो कुछ परिवर्तन आया। आप कंपेन कमेटी में एक व्यक्ति भी ऐसा नहीं जो मैंने अपनी इच्छा से वो किया हो। आप कंपेन करो तो समुद्र में तैरना है, सत्ता के मगरमच्छ हैं, मेरे ऊपर सीबीआई अभी लगी हुई है ना, ईडी इनकम टैक्स वाले, मैं मैं जहाँ जा रहा हूँ मेरी कारें चेक हो रही है, सब चीज़ें चेक हो रही है। ये सब क्या है? ये सब आ, वही है। तो चुनौतियाँ बहुत हैं।
तो केसी वेणुगोपाल और देवेंद्र यादव ने आपको और प्रीतम सिंह को एक कमरे में बिठा के ये शांति क्यों नहीं करवाई, संधि क्यों नहीं करवाई?
तो मैंने मैं एक बात जानता हूँ कि जब आप संगठनात्मक तौर पर बैलेंस नहीं रखेंगे तो चीज़ें कठिन हो जाती, और इसलिए इस बात को मैंने जाहिर किया कि आज स्थिति फिर आ गई,
हम्म। हम्म।
नया मॉडल खड़ा नहीं हुआ और पुराने मॉडल पर ट्रस्ट करना पड़ा है, और पुराने मॉडल को इस लायक न रखो, उसका स्टीयरिंग कहीं, गियर कहीं, और कहो गाड़ी चला दो, कैसे चला चलेगी गाड़ी जो है। इसलिए और मैं पार्टी हाईकमांड का बहुत आभारी हूँ कि उन्होंने स्थितियों को समझा और स्थितियों को समझने के बाद कुछ चीज़ें क्लियर की, कुछ स्थितियाँ सुधरी, ऐसा नहीं है नहीं सुधरी, कुछ स्थितियाँ सुधरी, उसके बल पर
कुछ सीटों पर आपके समर्थकों को टिकट दे दिया गया, लेकिन ज़्यादातर सीटों पर आपकी नहीं चली।
नहीं, वो वो ठीक है, टिकट में मैंने ज़्यादा सबको मालूम है, मैंने कोई घचर पचर नहीं की। मैंने कहा भाई मैं कंप्लेन करूंगा, तुम टिकट उकट के झगड़े में मैं इसलिए नहीं फंसना चाहिए फंसा क्योंकि पार्टी को यूनाइटेड रखना है तो फिर त्याग Harish Rawat को ही करना पड़ेगा। तो इसलिए
ये वही त्याग था कि आप चाह रहे थे गणेश गोदियाल प्रदेश अध्यक्ष बने, प्रीतम सिंह चाह रहे थे और लोग बने, इसलिए चार चार कार्यकारी अध्यक्ष दिए गए, जिसमें एक आपके खेमे का, तीन उनके खेमे के।
यही कह सकते हैं, ये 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 एक कह सकते हैं, यही कह सकते हैं आप, यही कह सकते हैं। लेकिन Harish Rawat ने चीज़ें स्वीकार की ना, ऐसे व्यक्ति को मैंने स्वीकार कर लिया जिसने सल्ट में डंके की चोट में उपचुनाव में कांग्रेस को हराया, हाईकमांड के प्रतिनिधियों के नाक के नीचे हराया। लेकिन Harish Rawat जहर पीता है, इसीलिए इसीलिए भगवान शिव का भक्त हूँ,
इसीलिए केदारनाथ के पास आप गए।
इसीलिए इसीलिए जब कठिनाई में होता हूँ तो भगवान केदार को याद करता हूँ और Uttarakhand की जनता को याद करता हूँ।
एक बात बताइए हरीश जी,
अब रहा सवाल 2002 में जो लोग इस बात को कहते हैं, मैं कह रहा हूँ पार्टी हाईकमान ने कहा कि हरीश तुमको नहीं भेजा जा सकता, नारायण दत्त जी को भेज रहे।
क्या हुआ था 2002 में? वजह क्या थी?
हरीश हाँ वजह जो भी रहा हो, हमने कहा
विधायक तो आपके साथ थे, आप क्या माइक पर माखनलाल फोतेदार का नाम नहीं लेना चाहते हैं?
नहीं मैं सब ठीक है, जिसने भी ज, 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 देखिए दो बड़े शीर्ष लोग मुझसे बड़े नाराज थे,
तो बताइए Uttarakhand की जनता को क्या हुआ था कमरों के अंदर? जी कौन कौन?
माखनलाल फोतेदार जी और हमारे भाई हैं, उनकी बड़ी कृपा है, मेरी रोजी रोटी उसी से चल रही है, कैप्टन सतीश शर्मा जी। किन्हीं कारणों से ये दो तीन बड़े नेता नाराज थे मुझसे।
क्या आप उनकी मर्जी से टिकट नहीं बांट रहे थे?
नहीं, उन्होंने कुछ कहा मुझसे कुछ लोगों को टिकट देने के लिए, मैंने जो उचित था Uttarakhand Congress के लिए वो छांटा।
हम्म। हम्म।
उस समय मैं राजनीतिक रूप से इतना समझदार नहीं था,
कि आला कमान में पैरोकारों को खुश रखना जरूरी है।
कुछ भावना में निर्णय कर गए। और लेकिन मुझे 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 बड़ी खुशी है जिनकी भावना में मैंने पैरोकारी की वो आज कांग्रेस के Uttarakhand में स्तंभ है।
आप तो कह रहे हैं आप सोनिया गांधी के भक्त थे। जी।
तो ये
तो ये 2002 का वाकया है।
और उसके बाद लगातार मेरे साथ बहुमत बना रहा।
2012 में क्या हुआ?
आज जब लोग अट्ठाईस दस दस समर्थकों के साथ दूसरी पार्टी में जा कर के सरकार को टॉपल करते हैं, विजय बहुगुणा ने यही करके दिखाया, यही करके दिखाया, मैं मैंने कहा यही करके दिखाया।
पर 2012 में विजय बहुगुणा कैसे बन गए सीएम?
Harish Rawat ने लगातार संयम रखा, पाँच साल सरकार चली और जब मुख्यमंत्री चुनाव मैदान से हट गए और चुनाव के वक्त में, ठीक चुनाव के वक्त में मुख्यमंत्री और घोषणा पत्र जारी करते वक्त रोने लग गए और अपना सामान लेकर के चुनाव के बीच में मुख्यमंत्री हाउस खाली करने लग गए। उस गिरते हुए मनोबल के बीच में भी पार्टी का मनोबल बढ़ा करके 2007 में मैंने एक प्रमुख विपक्षी दल के रूप में कांग्रेस को ला करके खड़ा किया।
क्यों रोने लगे थे एनडी तिवारी जी?
तो ये पार्टी के लिए मेरी लॉयल्टी क्यों नहीं समझी जाती?
क्यों रोने लगे तिवारी जी?
मैं Lallantop के श्रोताओं को, देखने वालों को कि जजमेंट पर छोड़ता हूँ कि ये मेरी बगावती तेवर है या मेरी निष्ठा है पार्टी के प्रति और लीडरशिप के प्रति।
पर तिवारी जी क्यों रोने लगे थे 2007 में, क्या वजह थी?
दूसरी वो है नरेंद्र तिवारी जी थे, उनको मालूम था अब Harish Rawat आएगा, तो इसलिए
जनता कह रही है हरदा को मालूम सब कुछ है, बता नहीं रहे हैं।
नहीं, मैंने कहा ना कि उनको मालूम था अब Harish Rawat आएगा तो इसलिए जो है उसका इंतज़ाम करके गए और कांग्रेस बाईस तेईस पर अटक गई। तो ये ये सर, सर 2012 में मेरे 22 साल के लेजिस्लेटिव और पॉलिटिकल कैरियर, इतना लंबा पॉलिटिकल कैरियर चालीस एक साल के ऊपर, एक व्यक्ति को ढाई साल के लेजिस्लेटिव अनुभव के साथ मुख्यमंत्री बना दिया गया।
हम्म।
मैंने उनके साथ भी तो सहयोगी किया, अंत में माना, अंत में माना, लेकिन बार में जो है थोड़ी सौदेबाजी की।
क्या वजह रही? आप तो मंत्री भी थे केंद्र में, वजह क्या थी?
मैंने कहा भाई मेरे लोगों को मंत्री बनाओ, मेरा हक मार रहे हो तो मेरे लोगों को उसका लाभ दो। कुछ लोग बने, हा? कुछ लोग बने, बल्कि दिनेश अग्रवाल जी, ये सब लोग हैं जिनको जो है सुरेंद्र सिंह जी, जिनको विजय बहुगुणा नहीं बनाना चाहते थे, तीन लोगों को, उनको बनाना पड़ा। तो ये सब चीज़ें हैं राजनीति के अंदर।
नहीं हरीश जी, जनता ये जानना चाहती कि 2012 में आप विजय बहुगुणा से कैसे पिछड़ गए?
पिछड़ गए क्योंकि बाकी कुछ बातें अंतर्यामी के ऊपर भी छोड़नी पड़ती हैं, कुछ चीज़ें जो अपनी स्थिति में नहीं होती हैं तो उन चीज़ों को वक्त के हवाले कर देना पड़ता है। हमने हमने इंतज़ार किया। मैं तो एक बात जानता हूँ, मैंने संयम रखा। चुनौती आई पार्टी के सामने, केदार आपदा में मुख्यमंत्री बुरी तरीके से फेल हो गए, तो इसलिए Harish Rawat मुख्यमंत्री बन गए।
विजय बहुगुणा। तो आपके विरोधी कहते हैं कि Harish Rawat एक चीज में बहुत सफल रहे, कोई उंगली नहीं उठा सकता है उस एक चीज को लेकर, और वो एक चीज है कांग्रेस के भीतर अपने विरोधियों को धैर्य के साथ एक एक करके किनारे लगा देना। लंबी लिस्ट है, विजय बहुगुणा, सतपाल महाराज, सुबोध उनियाल, किशोर उपाध्याय, सब चले गए छोड़ के पार्टी।
किशोर तो मेरे छोटे भाई हैं, मैंने तो गोद में उनको खड़ा करने की कोशिश की, धैर्य नहीं था।
फिर क्यों चले गए?
हरीश हरि हरि Harish Rawat नहीं टिकट मिला उनको, उनके मनचाही जगह से मिला, मनचाही जगह से मिला, लेकिन और हमने कभी ऐसा किसी के लिए वो नहीं किया।
आपने उनको अध्यक्ष रहते टिकट नहीं दिया। जी। हाँ। ये सब सतपाल महाराज, बहुगुणा।
हम हम धैर्य के साथ अपनी समय की प्रतीक्षा करते रहे, इनमें धैर्य नहीं था। और ये लोग आज भी वहाँ खट्टे अंगूर की भाव में हैं, सतपाल महाराज हों या दूसरे लोग हों, भाजपा में भी तो खट्टे अंगूर की स्थिति में हैं ये लोग। लेकिन है ये।
लेकिन एक नेता के लिए कहा जाता है कि वो मोर्चा लिए रही आपके खिलाफ, इंदिरा हृदयेश सार्वजनिक रूप से कहती थी जिम्मेदार वो हैं जो पार्टी को 11 के अंक पर ले आए, आप पर निशाना साधती थी, और अब उनके सिपह सालार प्रीतम सिंह वो आपके सामने हैं।
प्रीतम सिंह जी तो हमारे छोटे भाई, इनके पिताजी, इनके पिताजी नहीं नहीं खफा नहीं है, खफा नहीं।
ये सब आपके छोटे भाई इतने खफा क्यों रहते हैं आपसे? किशोर उपाध्याय चले गए,
अब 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 तो उनको खफा होना ही चाहिए, नहीं तो बीजेपी सफा कर देगी उनको, तो किशोर उपाध्याय जी को। लेकिन मन के कोने में कहीं सोचते होंगे कि ये हरीश भाई थे जो मेरे साथ हमेशा खड़े रहे करके, और मैं मैं उनकी कदर समझता हूँ। मेरे साथ मेरे मेरे साथ पा, पार्टी नहीं नहीं उनको कभी नहीं, टिकट का कोई खतरा नहीं, टिकट उनका कंफर्म था यहाँ, और वहाँ अब कतार में बड़ी दूर खड़े हैं।
आपने आला कमान को बताया नहीं, टिकट नहीं मिल रहा था उनको। हरीश जी, आप सब नेताओं के बारे में बता रहे हैं, ये हरक सिंह रावत से क्या अदावत है?
देखिए, हर एक हमारे साथ मंत्री रहे, बल्कि एक बार पार्टी उनको निकालने जा रही थी जब वो विधायक थे, वो धरने पर धरने पर बैठ गए थे।
अच्छा, किस वजह से? हाँ,
उनको बचाने के लिए मुझे आठ नौ एम एल एज़ को, जिनमें रणजीत सिंह रावत भी हैं, सूरवीर सिंह सजवान भी हैं, इन सबसे कहना पड़ा उसके साथ बैठो, नहीं तो उसको पार्टी निकाल दे रही थी। जब मैंने उसके साथ धरने पर बिठा, वो उनके कोई पर्सनल उनके ऊपर केस हो गया था, उनको मंत्रिमंडल हाँ हटा दिया गया था, तो हमने उनका साथ दिया।
वजह क्या थी? इल्जाम लगे थे।
2002 में सतपाल महाराज उनको टिकट नहीं देना चाहते थे, मैंने उनको इच्छा के खिलाफ उनको टिकट दिया, क्योंकि मैं मैं चाहता था ये नौजवान खड़ा हो।
हम्म।
जब वो मंत्री थे हमारे, तो मैंने उनसे बहुत अच्छे अच्छे काम निर्णय करवाए एग्रीकल्चर हॉर्टिकल्चर में, वो उसकी तारीफ करूँगा, he was perfect educationist. मगर वही धैर्य की कमी और भाजपा ने ज़रा सा बड़ा वाला लॉलीपॉप दिखाया तो उधर की तरफ चले गए, सरकार गिराने का पाप कर बैठे, जिसके लिए आज उनको खुद अफसोस करना पड़ रहा है।
इस बार जब वो वापस आ रहे थे कांग्रेस में, आपने बहुत विरोध किया उनका।
हमने एक सत्यता कही कि जो आए वो कम से कम 18 मार्च को 2016 में जो महापाप Uttarakhand में हुआ, अटल बिहारी जी के शब्दों में दल बदल महापाप है, जो महापाप हुआ तो उस महापाप के लिए वो अफसोस जाहिर करे, और चार महीने हमारा बजट लटक गया, उसके लिए भी अफसोस जाहिर करे।
हम्म हम्म। अच्छा, ये बार बार जिस महापाप की चर्चा हो रही है, स्टिंग, सरकार नौ गए, पर आपका भी एक स्टिंग बड़ा वायरल हुआ, इल्ज़ाम लगे कि Harish Rawat विधायकों की सौदेबाजी कर रहे हैं। अभी कोर्ट से आपकी एफआईआर पर रोक है, पर मामला बंद नहीं हुआ है।
एक बात बताइए,
जी पूछिए।
कहीं माल है, मतलब जिसकी खरीद फरोख्त हो रही है, रुपया है, कहीं विधायक है, एक सौदागर आता है, वो मुझको व्हाइट हाउस बेच रहा है और ज़बरदस्ती बेच रहा है, कह रहा है ले लो ले लो ले लो ले लो ले लो, या लाल किला बेच रहा है और पैसा भी कह रहा है मैं इंतज़ाम करूँगा। और जब यदि उसको टालने के लिए मैं कह देता हूँ जो भी करो करो, बाद में जब कर लोगे मेरे पास आ जाना, वो अपना ले जाना, टालने के लिए कह देता हूँ कभी। और वो पत्रकार होता है, एक एक चैनल का हेड होता है, मालिक होता है। तो क्या शिष्टता कि किसी से ब्लंटली गेट आउट नहीं कहा और उसको पोलाइटली ये समझाने की कोशिश की कि मैं ये इसमें नहीं करता हूँ, और वो मैं जानता था कि उनके नज़दीक है, लेकिन ये मालूम नहीं था कि वो भाजपा का जासूस बन करके भाजपा ये कुकर्म मुझसे करवा रही है करके। उसने पत्रकारिता को कलंकित किया, विश्वास को कलंकित किया। या तो या तो कोई पाप हो रहा होता, कोई अपराध घटित हो रहा होता, आपको हक है, अपराध घटित हो रहा है तो उसका आप स्टिंग करिए। और ये स्टिंग कैसा स्टिंग है? स्टिंग यदि आप करेंगे तो lallantop के लिए करेंगे, अपने उसमें दिखाएंगे।
जी,
इसको दिखाने का काम भाजपा करती है, उनकी नेशनल स्पोक्स पर्सन निर्मला निर्मला करती हैं, जो आज वित्त मंत्री हैं, सीतारमन करती हैं, जो उनकी वित्त मंत्री हैं, वो करती हैं।
निर्मला सीतारामन।
और ये कभी भी उस चैनल पर नहीं दिखता पहले, ये सीबीआई को ये दिया जाता है। एक ही दिन के अंदर, एक ही दिन के अंदर चंडीगढ़ जाता है फॉरेंसिक लेबोरेटरी में, और एक ही दिन में पास होकर के भी आ जाता है, और शाम को सरकार भी गिरा दी जाती है। क्या आपको ये सर्कमस्टेंसेस ऐसे नहीं लगते कि ये सारी घटनाक्रम एक महाशक्ति के द्वारा रची गई हुई कूटनीति थी?
कौन थी वो महाशक्ति?
और जिस केंद्र सरकार, उनको कौवा खाना था तीतर बता करके खाने के लिए इस इस स्टिंगबाज को जो है पेश किया, उपयोग किया गया। और मैं मैं किसी से भी दुनिया में पूछना चाहता हूँ, किसी विधायक के, और फिर मैं क्यों लूँगा उन विधायकों को जिनको डिस्क्वालीफाई करने का जो है फुल प्रूफ केस था और डिस्क्वालीफाइड हुए वो सब। मैं तो अपने केस को कमज़ोर कर रहा था ऐसा करता जब तो, लेकिन एक पत्रकार था, आया, गलती मेरी इतनी हुई, एरर ऑफ जजमेंट ये है कि उसने जब बताना शुरू किया है, मैंने कहा भाई, मैंने कहा यार देखो जब मेरी सरकार गिर गई तब आए हो तुम, तो उसने कुछ बताना शुरू किया।
तो आप कह रहे हैं कि आपने टालने के लिए सही, लेकिन कहा कि अच्छा करो इंतजाम।
वो कहता विजय बहुगुणा ने गिराई, पैसा दे करके गिराई, उनके बेटे ने गिराया, वही मुख्यमंत्री हाउस चलाता था, जो वो सब बातें कहता।
आप साकेत बहुगुणा की बात कर रहे हैं,
मैं किसी की बात हो, जो है जब उनकी बात कर रहा है तो उसको लोगों ने इशू नहीं बनाया, भाजपा वालों ने इशू क्या बनाया कि Harish Rawat ने कह दिया कि यार करो जो करना है करो, बाद में आना ले जाना मुझसे, जब बढ़ चढ़ के ले जाना, टालने के लिए कह दिया, क्योंकि मैं जानता था मेरा रिश्तेदार ना मेरा मेरा ना मेरा रिश्ते ना मेरा ये स्लिप ऑफ टंग हो सकती है, लेकिन किसी को टालने के लिए यदि मैं कह देता हूँ तो उसका अर्थ ये थोड़ी है कि आ, इरादा ये था।
पर टालने के लिए भी अगर मुख्यमंत्री ये कह रहा है कि बढ़ चढ़ कर ले जाना, अच्छा। जी जी।
इरादा तो तब पैदा होता है, अपराध तो तब बनता है जब सौदा सामने हो।
हम्म, हम्म। देखिए, आप मुख्यमंत्री रहते हुए आपने ये बात कही, एक व्यक्ति और मुख्यमंत्री थे, अब नहीं हैं, उन्होंने भी आपके लिए एक बात कही। जब आप यहाँ नाराज़गी प्रकट कर रहे थे तो उन्होंने कहा जैसा बोएंगे वैसा काटेंगे। मैं कैप्टन अमरिंदर सिंह की बात कर रहा हूँ। पंजाब के प्रभारी रहते हुए बहुत नाराज रहे वो आपसे। क्या हुआ था पंजाब में?
पंजाब में कुछ नहीं, बड़ी सिंपल सी बात थी कि अमरिंदर सिंह जी जीतने का कोई रास्ता नहीं बना रहे थे और सीधे धीरे धीरे पार्टी हार की तरफ जा रही थी, निश्चित हार की तरफ जा रही थी, बिना फाइट की जा रही थी। हमने उनको फॉर्मूला बना करके दिया, विधायकों में अनरेस्ट पैदा हो गया, दो बार उनके साथ बैठकें की गई लंबी लंबी, उनको करेक्टिव स्टेप्स सजाए सुझाए गए। मैं देहरादून, मैं चंडीगढ़ गया, कई दौर की उनके साथ, उनके अधिकारियों के साथ मीटिंगें हुई, सब मीटिंगें हुई। जब विधायकों ने कह दिया, तत्कालीन विधायकों ने, कि वो सीएलपी की मीटिंग बुलाइए और यदि नहीं बुला रहे हैं हम दूसरी पार्टी में चले जाएंगे, तो हमको सीएलपी की मीटिंग बुलानी पड़ी। और वो सीएलपी की मीटिंग फेस करने के बजाय सीधे उसको अपनी इंसल्ट मान करके राजभवन गए, क्योंकि उनको लगता था कि उनकी आज्ञा के बिना, उनकी उसके बिना कुछ होना ही नहीं चाहिए। तो वो राजभवन गए और इस्तीफा दे दिए। तो इसलिए अमरिंदर सिंह जी ने जो किया वो काटा। और नियति क्या कहती है, यदि Harish Rawat ने कुछ गलत किया होगा तो Harish Rawat काटेगा। मैंने वही किया जो मेरी पार्टी के हित में है।
अच्छा। आप पंजाब से पहले असम के भी प्रभारी रहे हैं क्या? तो ये सब जो प्रकरण हो रहा था, तो एक नेता जो अभी भी Congress में है, कैप्टन ने तो छोड़ दी, मनीष तिवारी, उन्होंने ट्वीट किया आपके लिए, पहले असम फिर पंजाब अब Uttarakhand, भोग पूरा ही पौन गए, कसर न रह जावे कोई।
<laughs> एक बात बताइए, चुनौतीपूर्ण स्टेट थी और हम उन चुनौतियों को ग्रहण करके फाइटिंग मूड में लाए, पार्टी को पूरे फाइटर बना करके लाए।
पर मनीष तिवारी कह रहे हैं कि आपने बर्बाद कर दी पार्टी।
मैं तो असम छोड़े हुए मुझको चुनाव से पहले एक साल हो गया था, हा?
जी।
और पंजाब में आ, निश्चित बर्बादी दिखाई दे रही थी और उसको निश्चित जीत की तरफ ले जाने का मैंने काम किया।
जी। अच्छा।
आज आज पार्टी वहाँ जीत की संभावनाओं के साथ खड़ी है।
जी जी जी। आखिरी तीन सवाल जो जनता ने आपसे पूछे हैं। पहला सवाल उन्होंने पूछा कि रावत जी को डेनिस नाम के शराब के ब्रांड से इतना प्यार क्यों है? आपके कार्यकाल में आपके लिए एक नाम चलाया विरोधियों ने, डेनिस रावत।
एक एक काउंटर सवाल है मेरा लोगों से, आज भी क्यों डेनिस बिक रही है?
जी। हम्म।
आप तो आर्मी के कैंटीन्स में भी बिक रही है।
ये आपके नाम के साथ क्यों नाम जोड़ा गया इसका?
मेरे नहीं, मेरे समय में हमने एक निर्णय लिया कि जो भी ब्रांड Uttarakhand के फल और फूलों, फल और सब्जियों को आश्वनी करेगा, उसके डिस्टिलेशन में सम्मिलित करेगा ताकि हमारी हॉर्टिकल्चर पनप सके, तो उसको 20 परसेंट पच्चीस परसेंट का हमने मार्केटिंग राइट दिया।
हम्म। जी। आप पे इल्ज़ाम है कि आपने उनको मोनोपोली स्टैब्लिश करने दी अपनी।
नहीं, वो एक ही कंपनी ने ये काम किया, उसकी ब्लेंडिंग कर दी उसके साथ और वो वो मार्केट में बिकने आई, मगर Uttarakhand के सूर्यवंशी और चंद्रवंशियों को समझ पसंद नहीं आई।
जी। जी। जी।
और उस समय कोई गलत इरादा इसलिए नहीं हो सकता था, काम मंडी को सौंपा गया था, सरकारी उपक्रम था, बिक्री नहीं, बिक नहीं, वो वो एक डिफरेंट चीज़ है।
सीसीआई ने मंडी परिषद पर एक करोड़ का जुर्माना लगाया सुप्रीम कोर्ट के निर्देश के बाद।
और जो है जो आ, बिक्री का काम कर रहे थे वो कुमाऊं और गढ़वाल मंडल विकास निगम थे। तो हमने पब्लिक अंडरटेकिंग्स को दिया, हमने सिंडिकेट से शराब का व्यापार निकाला। मेरी गलती ये रही कि सूर्यवंशी और चंद्रवंशी दोनों को जो है उस ब्रांड का स्वाद पसंद नहीं आया, इसलिए जो है वो रिजेक्ट हो गई। छः महीने के बाद जब मुझे मालूम पड़ा कि भाई चंद्रवंशी और सूर्यवंशी दोनों क्रोधित हैं, तो हमने डेनिस को ऑफ कर दिया, हमने हटा दिया। लेकिन आज डेनिस मेरी रिश्तेदार नहीं है, इनकी रिश्तेदार है भी भाजपा वालों की, क्योंकि वो कैंटीन में उनमें बिक रही है।
अच्छा, चलिए समय की कमी है, अगले सवाल पे बढ़ते हैं। मुख्यमंत्री मौजूदा Pushkar Singh Dhami ने, आप खनन प्रेमी कह रहे हैं उनको, हमने उनसे ये सवाल पूछा तो उन्होंने कहा जिनके अपने घर शीशे के हों वो दूसरों पर उंगलियां ना उठाएं, और आपके कार्यकाल और आपके कार्यकाल में हरिद्वार रूरल में जिस तरह से खनन चला उस पर सवाल उठाए, भाजपा के नेता भी ये सवाल उठाते हैं।
एक भी उदाहरण बता दे।
जी।
और मैंने तो क्रेशर भी कुछ लास्ट में वो हुए, सारे क्रेशर इत्यादि और खनन के पट्टे आदि या तो विजय बहुगुणा जी के समय में हुए या रमेश पोखरियाल या दूसरे लोगों के समय में हुए, खंडूरी जी के समय में हुए। मैंने कभी नहीं किया। मैंने खनन की नीति बना करके दिया और जो दिए भी वो नीति के तहत दिए, नंबर वन। नंबर टू, आज गंगा, यमुना, नीली, पीली, रवासन, सुकरो, मालन, गाड़, गधेरे, पहाड़ के सब खोदे जा रहे हैं, सारा पर्यावरण खतरे में है। आज कहाँ जा रहा है? लोग कहते हैं कि साहब ये अधिकारी कहते हैं कि साहब पाँच रुपया पर क्विंटल जो है ऊपर जा रहा है, पता नहीं ऊपर कहाँ है। और ये जनता ने कहा है कि ये, हाँ, जनता ने कहा है कि मुख्यमंत्री खनन प्रेमी है, तो नदी नाले गाड़ गधेरे सब सब नदियाँ सब खोद डाली।
पाँच रुपए पर क्विंटल। जब मुख्यमंत्री का जिक्र हो रहा है,
तो भाई ये नाम उनको मुबारक लग रहा है तो मुबारक सही, लेकिन Uttarakhand के लिए तो जो है एक न जाने कहाँ कहाँ इस बरसात में बाढ़ से टूट फूट होगी, गांव बहेंगे, भूस्खलन होंगे, तो मैंने इसलिए मैं इसका विरोध।
अच्छा, आखिरी सवाल जी।
और छोटे भाई के तौर पर मेरी एडवाइस है कि ऐसा न करें कभी, ये गलती है उनकी, इसके लिए क्षमा मांगनी चाहिए।
हाँ, मेरा आखिरी सवाल आपसे हरीश जी, आपने मुख्यमंत्री का जिक्र किया, त्रिवेंद्र सिंह रावत पूर्व मुख्यमंत्री, उनसे आपकी दोस्ती के राजधानी में बड़े चर्चे हैं।
नहीं, एक बात उनमें खूबी थी कि हमारे कांग्रेस से जितने उजाड़ू बल गए थे वहाँ, जो गड़बड़ काम गड़बड़ में विश्वास करते थे, उन सबको कंट्रोल में रखा।
और आपके व्यवसायिक हितों की चिंता की, लोग ये भी कहते हैं।
नहीं, मैं मेरा मेरा कोई व्यवसायिक हित है ही नहीं, मुझे बता दें कोई व्यवसायिक हित हो। जिस आदमी के पास अरे हिंदुस्तान में अपना कोई कुछ हो नहीं तो उसको क्या व्यवसायिक हित बताएंगे।
बहुत बहुत धन्यवाद। Jamghat में आज के लिए इतना ही। हरीश जी, आपने इतना समय दिया, इतने प्रसंग बताए, खुलकर बात की, धन्यवाद और चुनाव के लिए बहुत बहुत शुभकामनाएं।